तो बच्चा हम लोगों ने हम लोगों ने क्या कल सेडिमेंटेशन तक पढ़ लिया था आज हम लोग सेडिमेंटेशन पढ़ लिया था उसके बाद में हम लोग फिल्टरेशन पढ़ेंगे आप तो सबसे पहला तो ये है कि filtration का purpose क्या होता है तो जो बड़े particles होते हैं उनको sedimentation के तुरू छाट देते हैं उससे छोटे particles को sedimentation with the coagulation के तुरू हटा देते हैं ठीक है और फिर जो और भी छोटे particles हैं उसको हम लोग क्या करते हैं filtration के तुरू हटाते हैं तो filtration में थोड़ा सा basic idea आपको पहले दे दिया था कि gravel का bed रहता है उसके उपर sand रहती है gravel के उपर क्या रहती है sand रहती है ठीक है अलग-अलग इसकी layers होती है different size की और इसमें क्या होता है बहुत thin layer बन जाती है bacteria की ये bacteria क्या करता है दूसरे bacteria को ये अच्छा bacteria होता है ये दूसरे bacteria को और impurities को क्या करता है खतम करता है और जो particles होते हैं वो इसके voids में फसकर रह जाते हैं और हमें यहां से काफी हद तक clean water मिलता है जिसका बाद में disinfection कर लिया जाता है ठीक है filtration simple सा मतलब एक तरीकी का छान नहीं होता है पहला सवाल तो यह होता है कि it is effective in controlling guinea warm disease इसा google कर ले न exactly होता है क्या है ज़्यादा जानकारी ले नहीं होता हो ठीक है इस disease के बारे में तो यह सबसे economic तरीका है इसको खतम करने का सबसे बढ़िया तरीका है दूसरा filter जो होता है वो तीन तरह क्यों होता है slow sand filter, rapid sand filter and pressure filter यह जो slow sand and rapid sand है इनको हम लोग gravity filters भी बोलता है इनको क्या बोलते हैं हम लोग gravity filters gravity filter इसने बोलता है क्योंकि यहां से जो water flow करता है वो under gravity flow करता है क्या करता है under gravity जबकि जो pressure filter होता है है उसमें हमें क्या करना पड़ता है एक्स्टा प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है तो सबसे पहले यहां पर होती है च्छानने वाला जो प्रोसेस होता है कि जो वॉइड्स होते हैं और पार्टिकल जो होता है वह बड़े होता है तो इन स्मॉलर वॉइड्स में वह पार्टिकल फसकर रह जाते हैं इसी का मतलब होता है पार्टिकल से ऑडिमूब्न इन अपर लेयर दूसरा होता है सेडिमेंटेशन पार्टिकल फाइन दम दैन्स जंडेंटेशन तो अगर आपके वड़ेशर चंणेंगे तो उन लेकिंगिन को कि पानी सबसे होती है उसे हम लोग सुमड्यक्ष इस में होती है इसका मतलब डर्टी इसकिन भी होता है इसको हम लोग क्या बोलता है डर्टी इसकिन ठीक है कि तो ठीक है सिमट्जेक का मतलब होता है तो सिमट्जेक में क्या होता है कि तो मैं सिमट्जाक लेयर के बारें बता रहा था कि होता है कि हम लोग फिल्टर को आपरेट करते हैं तो फिल्टर को आपरेट करते समय filter को operate करते समय क्या होता इसकी जो सर्फिस होती है वहापद छोटे-चोटे particle जो होते है उनकी एक layer बन जाती है ठीक है हलकी फलकी एक layer बन जाती है इस layer में क्या क्या होता है कि इसका जो color होता है वो reddish brown color होता है जिस तरीका आप पर ये pen Bernard green दख़री है इसके अंदर क्या होता है organic matter organic matter पिलस आपका iron पिलस मेगनीज ठीक है aluminum यानि के alumina क्या सकते हो आप silicon आधी इस तरीके के जो metal होता है वो इखटे हो जाते हैं ठीक है after two weeks आप दो हपते के बाद ठीक है सबसे बड़ी बात यह होती है कि यह जो filter होता है यह तुरंत ऑपरेटिंग में नहीं आता है ठीक है यह तुरंत ऑपरेशन में नहीं आता है एक दो हफते के बाद में इसके अंदर яle guy you the bacteria यह सब डैपलब होता है एक रहा के और्गैनिक मेंटर के लेर जम जाती है जो कि आपके क्यक्त एक कितरह काम करती है ओ जो मेंट्य ТРИन की तरह काम करती है तो चुष्छ दीजन है वेकर को खतम करने का वो यह वाला रीजन है इसनिए इसको कुछ समय के लिए क्या कर देते हैं छोड़ दिया जाता है कि समझे बेटा फिर इसके नीचे क्या होता है तो पहली लिए यह से में जैक की होगी इसके कुछ इस जो और डेकमपोस करेंगे खिक है और अगर पानी में नायट्रोजन होगा फोस्टे होगा अगर अक्साइड और सब्सक्राइड एक और love करना इंक से थोसे भी क्या करेंगी एंजियूम कर escape कर लेंगे इसół चй्यूम करें कि अै तो यह क्या करेगी वेक्टीरिया koakerवाफ करता स्थीक है उसके नीचे होता है इसके लिए टीस को यहां पर यहां पर जाता है वह邁ता है इसके अंदर क् yave जो भी बचा कोचा remaining organic matter है ठीक है वोस्काव यहां पर जो जाता है वो वेक्टेरिया थोला ज्यादा तेढ़ी से यहां पर grow करता है और इस जोभी बचा कोचा कहां सेHH क्यां से और उसके웠ट autotrophic zone से बचकर जो यहां आएगा उसको खतम कर देगा किसमै क्यूपरट कर देगा Inorganic material माइं किसमैं क्यूपर्ट कर देगा Inorganic एंट कर देगा इन ओरगेनिक त्वी ठिक है Inorganic और yeah okayे आ होifi होता है गिसमें होता है रोता है एकर और इसमें जो सबसे लास्ट में, in the end जो होता है, वो होता है electrolytic changes. frust sebagai change में क्या होगा? कि sand grains in filter and impurities in water carry opposite charges. filter का जो sand grain होता है और जो water में impurity होता है, इन में क्या होता है? opposite charges होता है. और opposite charges में क्या होता है, आप जानते हैं? सर जी, opposite charges में होता है attraction. तो attraction के तुल यहाँ पर क्या होगा एक तरीके का coagulation जैसा effect आएगा कैसा effect आएगा coagulation जैसा effect आएगा और यह finally हाँ पर settle down हो जाएंगे ठीक है thus because of their interaction chemical characteristics of water changes and it becomes pure it becomes pure ठीक है भई तो यह आपके general दोती अब सबसे पहले बात हमने किसकी किया slow sand filter slow sand filter तो बला simple सा filter होता है भीया ठीक है तो यहाँ पर यह inlet है यहां से water जाएगा ठीक है तो यह आपके पास उपर की जो layer है वो sand की layer है उसके नीचे क्या है यह gravel की layer है यहां से water इसके अंदर जाएगा फिर यहां पर यह collector pipes लगे होते हैं हलांकि यह perforated little pipe लगे होते हैं उन में पानी जाता है फिर यह main pipe में connect होकर फिर यहां से water बाहर को चला जाता है ठीक है तो बहुत अरे detail में इसमें आपको जानने की जरूरत नहीं है चले अब हम लोग देखो कुछ इनकी बात कर लेता है फैक्ट की इनको बस एक नजर आप पढ़ लो यह एक एक फैक्ट questions के थूरू दुबारा आपके सामने आएगा तब आपको समझ में आएगा कि इन पर क्या-क्या question मनता है ठीक है तो सबसे पहले यह था आपका sLO scène filter में क्या होता है it utilizes the effluent from plane sedimentation tank the slow seen filter में जो हम लोग water लेते हैं वो किसका लेते plane sedimentation tank का लेते है जबकि rapid filter में किसका होता है rapid पिट फिल्टर में किसका होता है वह आपका को एगुलेशन प्लस एडिमेंटेशन का होता है ठीक है है नो डैप्ट ऑफ टैंक जो होती है वो धाई से तीन मीटर होती है यह आप से एक्जाम में पूछा गया है प्लान एरिया रिक्वाइड हंडेट टू थाउजन मीटर स्क्यार होता है यह उतना इंपॉर्टेंट नहीं है यह आपका इंपॉर्टेंट है डी टैंड फिल्टर मीडियम इसका जो सिलो सैंड फिल्टर का जो डी टैंड होता है इफेक्टिव साइज वह 0.2 से 0.3 mm होता है अब याद रखेगा यह जो data होता है यह हर book के according हर coaching के notes के according हर exam के according थोड़ा-थोड़ा वेरीवल रहता है बस यह एक range आपको याद रखने है कि जो data और आपका जो main filter मीडियम में वो scent होता है याद रखेगा जो main filter मीडियम हो scent है ग्रेवल केवल इस सेंड को सपोर्ट करने का काम करता है ग्रेवल का काम क्या होता है मेली सेंड को सपोर्ट करने का काम होता है नहीं तो सेंड क्या होगी पानी के साथ बहकर चली जाएगी तो सेंड में फिल्टर है सेंड को सपोर्ट कर रहा होता है ग्रेवल में तो जब पान का लेवल होता है मतलब जैसे अगर यह सेंड की डेप्ट है अगर यह सेंड है अगर यह सेंड लेयर है तो इसके ओपर जो वाटर होगा तो यह इसके फिल्टर के ओपर जो वाटर का लेवल है और यह जो सेंड बेड है यह अल्मोस्ट सेम होता है यह सब पॉइंट में इसने बता रहा हूं विकॉज एक्जाम में यह सब क्या है आया हुआ है कि लिए रहा है यह सब एक्जाम में आया हुआ है इसके आगे चलते हैं हम लोग नेक्स जो टॉप 15 cm गी जो सेंड लेयर होती है यह फाइन होती है बहुत 15 cm जो सेंड लेयर है इस भी सुड़ाइनर क्योंड होगी आग सथेकर में faded सब्सक्री क्रॉस शेक किया तो वैसे तो जो ग्रेवल का साइज होता है वो 4.75 से बड़ा होता है लेकिन ठीक है लेकिन अगर हम 6 mm का ग्रेवल है उसे अगर तोड़ दें तो वो भी ग्रेवल ही रहेगा क्योंकि नेचरली प्रोसेस अलग होता है सेंड के बननेगा ठीक है तो ऐसा नहीं होगा कि अगर आपने ग्रेवल 6 mm का तोड़के 3 mm किया तो वो सेंड बन जाएगा नहीं वो ग्रेवल ही रहेगा तो यहाँ पर जो सबसे ऊपर की जो लेयर होती है ग्रेवल की वो 3-6 mm की होती है यह पार्टिकल का साइज है याद रखेगा बिडल लेयर जो होती है वो 20-40 mm के पार्टिकल होते हैं जो बॉटम लेयर में होते हैं 40-45 mm के यह 3-6 mm का साइज क्यों रखा जाता है ऊपर वाली लेयर में क्योंकि ग्रेवल अगर छोटे साइज का होगा तभी उसके वाइच छोटे होंगे और तभी वो अपने उपर क्या करेगा सेंड को सपोर्ट करेगा अब यह सेंड और यह साइज का जो ग्रेवल होगा वो नीचे वाली लेयर के वाइट में बैट जाएगा अच्छे से और यह उससे नीच वाल इस तरीके से एक कॉम्पेक्ट बैट फॉर्म होता है तो इससे सेंड जो है वो सपोर्टेड है और केवल केवल क्या होगा वाट कुण सवाल आता है कि कि वाइट की इसकी लिए तीन सेंटीमिटर इजिका इतनी सेंड को हम लोग ज्या कर लेते हैं इसको निकाल लेते हैं और इसको निकाल कर इस क्रैप करने के आदमें इसको अच्छे से धोया जाता है और इसको सूखने के लिए रख देते हैं और उसी quality की दूसरी सेंड वहाँ पर रख देता है फिर वो जो सेंड हमने धोई थी वो अगली बार काम आ जाएगी ठीक है तो मतलब इसको सफाई करने का तरीका का ऊपर की लेर ही जो बदल जाती है और इसकी जो सफाई करनी पड़ती है वो एक से तीन महीने में एक बाद कम से कम इसके सफाई आपको करनी पड़ती है एक से तीन महीने में ठीक है दूसरा यह इंपोर्टेंट है इस पर कई बार सवाल एक मीटर स्क्वार में से एक घंटे में 100 से 200 लीटर पानी जाए वो यह साफ कर देता है। साफ कर देता है, ठीक है? और सबसे अच्छी बात जाए वो यह है कि इसकी जो वैक्टिरिया जो रिमूफ करने की जो पावर है, वो 97 से 98 परसेंट है, क्योंकि आराम आराम से वैक्टिरिया को निप्टाता ही है, जो सिमेट्जेक लिए भी है, ठीक है? ठीक है भई, यह है, नाओ, फिल्टर कैननाट बी यूज़ इफ टर्बिडिटी इस गेटर देन 50 पीपिम, पचास पीपिम से ज़्यादा टर्बिडिटी होगी, तो आपको को एगुलेशन भी सेडिमेंटेशन करना पड़ेगा, आप सिलो सैन फिल्टर यूज़ नहीं कर सकते हैं, कहां इसको यूज़ करते हैं, वो हमेशा और हमेशा आपका मैक्सिमम डेली डिमांड के लिए होगा, क्यों? क्योंकि यह जो टैंक है, इसको हम लोग भर लेंगे, अब यह तो है नहीं कि यहां से पानी आपको हाथ हो याथ यूज़ हो रहा है, नहीं, जहां पानी हाथ हो हाथ यूज़ होता है, जैसे आपके घर में जो टंकी से पानी आ रहा है, ठीक है, तो उसको हमें क्या करना होता है, दोनर जो है, वो बिल्कुल, एक ही बात है, ठीक है, एक ही बात है, दुसरा कारतिकल्स मोर देन, मोर देन लेस देन वन माइकरोमीचर डायर एश्यक्टीवली रिमूब ठीक है, तो 1 micron, ये भी सवाल में आए कि 1 micron से छोटे particle को कहाँ पर हटाते हैं तो हम लोग इनको gravity filters में हता आठा है They remove suspended and colloidal meter, किसको हटाते हैं, suspended and colloidal meter को ये हटा देगा It also remove microorganism, लेकिन इसकी जो efficiency होती है वो लगभग 90% तक होती है वेक्टिरिया को हटाने की तो slow send filter से थोड़ा सा इसकी efficiency जो है वो कम है, slow send filter से इसकी efficiency जो है वो इसकी कम है, ठीक है तो इसका ये complete diagram है, लेकिन इस diagram से हमें कोई फरक नहीं पड़ता, मैं इसका बिल्कुल simplistic diagram जो हो आपको बना के बता रहा हूँ सिंपलिस्टिक diagram तो कि आप से एक्जाम में ये तो आएगा नहीं कि भाईया rapid send filter का आप सेचित्र वर्णन करें, आएगा कैसा, हावी, इसका सेचित्र वर्णन करने को आएगा क्या, नहीं आएगा ना, तो आपने इसका क्या करना है, conceptual diagram समझना है, ये मैं अभी कुछ समय पहले YouTube पर एक वीडियो देख रहा था, तो मुझे वहाँ से एक बात मालम चली, वो बात ये थी कि, वो बता रहा था कि बन्दा कि हम लोगों के लिए सुरू में biology बगारा जिसमें जहां तर बहुत जादा diagram बनते हैं, वो हमें पढ़न वो exact shape में बने, जैसी किताब में बने हैं वैसी, नहीं, बोले किसने देखे कि वो कैसी होती है actual में, हमें actually क्या होना चाहिए, तुम अपनी मर्ची कैसी भी आरी थिर्ची बना दो, ज़रूरी नहीं है कि जैसा उन्होंने बनाया वैसे, उसेप का क्या चार डालना है, आपन पर कुछ भी बना दो, बस आपको उसका function जो है, वो properly मालू होना चाहिए, अगर आप इस तरह से orient करके पढ़ाई करेंगे कि आपको main एक idea हो कि भाई हम क्या पढ़ रहे है, उसके जो different different जो जो भी parts है, उनका function क्या है, उसके functionality को समझेंगे तो हम लोग ज्यादा routine कर सकते है बट, शुरुवाती दिनों में क्या होता है कि बच्चों को वो exact picture कैसे बढ़नी है, उस पर ज्यादा focus होता है, और ज्यादा देन की उसके अंदर है क्या, उसकी functioning क्या, उस पर focus है, गॉल्गी operators बिलकुल, ठीक है, भूल गया मैं, आप लोग रहे पढ़ी होगी बाई हो, त यही चीज़ है, तो सेम चीज़ यहाँ पर भी आप objective paper है, कैसा होता होता है, वो मतलब नहीं है, आपको इसकी, इसका funda समझ माना चाहिए, फंडा यह है कि यह मानली जैग ग्रेवल बैड है, तो भाई इस ग्रेवल का क्या function है, इसके उपर ही आपके पास send आ गया, मानली यह send के लिए रोगे, अब इस पूरे को आप क्या कर दीजे की, इसको मानलो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इस तरीके से बंद कर दिया, अब इसमें अब इसमें अब्विस्स बात है, बहुत सारे बाल वोंगे, अब यह तो हमें माली में कि भाई, यहाँ से वाटर आएगा, वाटर यहाँ पर आएगा, और इसमें से छनकर नीचे जाएगा, अब मेन फंडा होता है, कि इसकी सफाई कैसी होती है, वो concept होता है, क्या होता है, बैक बोशिंग, बैक मतला एक तरीके से रिवर्स, तो क्या होगा, कि यहाँ से जब हम लोगो इसकी सफाई करनी होती है, तो वाटर को इसमें नीचे से उपर की और भीजा जाता है, यहाँ से वाटर क्या करेगा, यहाँ से नीचे से वाटर उपर आएगा, त भी सिस्टम रहता है तो यहां से एर जाएगी और साथ में वाटर जाएगा तो एर अपने साथ इसके वॉइड में जो भी इंपुरिटी बगया रहांगे उनको उपर लेके जाएगे पानी जब उपर आएगा तो एक्षल में क्या होता है कि जो रैपिट्स ग्रेविटी फिल है मतलब पानी का रेट हमें बढ़ाना है पानी का अगर आपको रेट बढ़ाना है तो वॉइड का साइज बढ़ा रखना पड़ेगा ताकि पानी जल्दी जल्दी छन जाए तो जो इंपुरिटी होती है वो यहां डीप लेवल तक पहुंच जाती है तो आब ऊपर की लेय दिखा दिधा जाएगा इसको बाहर का रास्ता दिखा दिए जाएगा हंजी वैकवाश केवल रैपिट सैंग फिल्टर के लिए यूज करते है और क्यों करते हैं वो भी मैंने बता दिया क्योंकि यहां पर जो सैंड होती है वो थोड़ी सी वोसर होती है तो वॉइड तो इसके लिए क्या करना पड़ता है एर और वाटर को हम लोग नीचे से ऊपर कियो और फिलो करवाते हैं तो जो भी वॉइट में गंदगी वगएरा होते हैं वो पार्णी के साथ ऊपर आ जाती है है और इस पार्णी को बाहर का रास्ता डिखा देते हैं ठीक है बाहर का रास्ता दिखादेते हैं high sorry air pressure क्यों provide करते है एयर प्रेशर बेटा इसनी provide करता है अभी आपको मालिम चले लाएगा जब मैं इसकी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आपको बताऊंगा ठीक है इस फिल्टर में जो कुछ प्रॉब्लम्स आती है उनको बताएंगे तो अभी बस वेट कर लिजे आपको एयर का देगा फिलाल यह समय जी कि एयर जो होता है वो इसके वॉइट को ओपन करने का काम करती है एयर प्रेशर क्या क करता है इसके वॉइट को कार सफाई करवाई यह कभी कार साफ करते हैं एयर प्रेशर से समय लोग वह वाला एफेक्ट होता है बाकि अभी आपको मालूम चलेगा इसकी मैं प्रॉब्लम्स आपको बताने वाला हूं क्या क्या दिक्कत है इसमें होती है ठीक है रैपिट कि सिलो सेंट फिल्टर को सिलो सेंट फिल्टर को हमें क्या करना पड़ता है एक से तीन महीने में एक बार साफ करना पड़ता है इसको हमें क्या करना होता है 24 से 48 घंटे में एक बार हमें से साफ करने करना पड़ता है तो आदे घंटे के लिए कम से कम है हमें इस फिल्टर को को बंद करना पड़ता है दिन में एक बार आदे घंटे के लिए इसको बंद करना पड़ता है तो यह केबल 24 में से साड़े 30 घंटा ही फंक्शनल रहता है फंक्शनल रहता है ठीक है ठीक है ठीक है चले थैंक्यू और अभी पढ़ाई करता है करेंगे बाद-बाद में है ना इसका जो रेट ऑफ वाशिंग होता है वो था पंद्रह से 15-90 सेंटी मीटर राइस पर मिनट ठीक है मतलब जो वाट पूछा जा सकता है फॉर्मॉला भी आ सकता है एन इस इकल्स टू 1.22 अंडर रूट क्यू जाक्यू जो होता है वो प्लांट कैपसेटी होती है मिलियन लीटर पर डे जैसे अगर मैंने का 10 MLD पानी है तो यहाँ पर क्यू की वैल्यू केवल 10 रखी जाएगी 10 मिलियन ठीक है यादकिएगा इसका जो डी टैन है वो 0.45 से 0.7 कुछ जगे पर 0.5 से 0.7 लिखा होगा 0.4 से 0.7 कोई फरक नहीं परता यह देज आपको आल्मोस्ट यादक नहीं बाकि मैं क्वेश्चन के तुरू अपने आप याद करवाद दूंगा आपको depth of water over sand layer एक से 2 मीटर होती है और इसकी length और width का जो ratio होता है वो 1.25 से 1.33 तक होता है ठीक है 1.25 से 1.33 तक यह ratio जो होता है अब देखो सिलो सेंट फिल्टर में जो आपका coefficient of uniformity था वो 5 था इसका जो coefficient of uniformity है वो 1.3 से 1.7 है कुछ जेगा पर यह आपको 1.4 से 1.8 भी लिखने को मिलेगा लेकिन बात है किया अब आएगा जो आप बोल लेते हैं देखो पहला है आपका operational travels in rapid sand filter इसमें आपका air binding, mud wall formation, cracking of filter cracking of filter ठीक है यह तीनो operational travel को हम लोग study करेंगे पहले जराए यह और देख लिएगा rapid sand filter is highly efficient in color removal when used with coagulation sedimentation bacteria के लिए इसकी जो efficiency होती है वो केवल 80-90% होती है केवल कितनी होती है 80-90% ही इसकी problem होती है ठीक है यह है अब हम इसकी travel को पढ़ते हैं इसकी travel जो है उसको हम लोग पढ़ते है कि क्या-क्या travel होती है इसना ठीक है चलिए तो सबसे पहली travel है यहां पर air binding सबसे पहली travel क्या है air binding को समझते हैं तो जैसा आपको बताया था कि जो impurities हैं वो sand bed में नीचे तक पहुंच जाती है sand bed में क्या हो जाती है नीचे तक पहुंच जाती है यहां ले आते हैं इसको ठीक है एर बाइन ने समझेगा बहुत अच्छे से एक बात बताईए यह एक टैंक है ठीक है इस टैंक के अंदर पानी यहां तक भर हुआ और हम कि वह और हमने यहां से एक पाइप करनेट किया कि तहरे अरlic पायब के थुरूप वाटर यहां जा रहा है यहां पर कॉन सा एक्षिन होता है आप लग बता सकते हैं कॉन सा एक्षिन यह आ पर होता है टिक है जल्दी बताईए रहा हां जी तो सिफोन एक्षन होगा बिल्कुल सही बात है सिफोन एक्षन होगा जब पेटा सिफोन एक्षन होता है तो मुझे बताओ यहां समिट पर यहां पर क्या होता है यहां पर प्रेशर का क्या कहना होता है यहां का प्रेशर क्या कहता है यहां पर प्रेशर डिक्रीज करता है और डिक्रीज करने पर एक टाइम होता है कि यह जो प्रेशर होता है यह आपका atmospheric pressure से क्या हो जाता है कम हो जाता है जब यह प्रेशर को ठीक है कि जब यह प्रेशर आपका कि atmospheric pressure से कम हो जाएगा जब यह प्रेशर आपका atmospheric pressure से कम हो जाएगा तो यहां पर जितने भी volatile components है जितने भी volatile components है because बहुत सारी इंपुरिटी जो होती है वो वो लिटाइल होती है पानी के अंदर बहुत सारी गैसे गुली होती है जैसे कारबन डायोकसाइड हाइड्रोजन सलफाइड अमोनिया यह सारी गैसे पानी के अंदर डिसॉल्व होती है क्यों डिसॉल्व होती है क्योंकि जो और गैनिक मैटर होत अब हम यह देखना है किया कंडिशन यहां पर कैसे डिभलाप होती है कं नदिश्न आने हाब डेपना ऐसे होती है कि यह पहले समझो नहीं है अगर सपेस्पोस करो आप मुझे बताओ क्या अब यहां पर सिफॉन एक्षन होगा जल्दी बताईए क्या अब सिफॉन एक्षन होगा यहां पर पानी का लेवल यहां है क्या अब सिफॉन एक्षन होगा अब सिफॉन एक्षन नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि जो पानी का है डेवे लेवल है वो जादा है, सिफोन एक्षन बेटा केबल तबी तक होता है, जब अवेलेबल हैड क्या होता है, कम पानी यहां से जा रहा है, और यह समिट पर पानी इसके ऊपर जा रहा है, तो यहां पर क्या होता है, सक्सन एफेक्ट होता है, अगर यहां पर पानी का लेबल जादा है, तो य अब लोग जोwater का head'm available करवाते हैं इस send के अंदर वह head loss ज्यादा होना लगता है क्या होता है? HIGH head loss, जब head loss ज्यादा होने लगेगा तो filter के ऊपर जो पानी है, filter के ऊपर जो पानी है, इसका head कम हो जाता हैया, इसका head कम हो जाता है और यहां से जो water जा रहा है यहां से जो वौटर जा रहा है उसका वाधे से क्या होता है इसके लिख आप यहां पर प्रेशर कम हो घूगा बिल्कोल हीएड पर सिफान नहीं होगा वेरी hours तो इसके बीच में जब यह गैसेज एक त्रहा से जो फॉर्म होंगी तो वो इसके अंदर क्या रिखा एयर बाइनिंग हो जाएगी क्या हो जाएगी एयर बाइनिग अभी समय में आ गया कि यहां तक लिए है कि नहीं है कि यहां तक के लिए रहे जल्दी बताईए कि यहां पर जो भी दूसरी डिजॉल्व है उनको अपने साथ निकालते हुए क्या करेगी ऊपर ले हाँ यह लाइक से सब्सक्राइब करते रहेगा तो क्या होगा कि यहां से जो एयर जाएगी वो जो यह एयर बाइंडिंग वाला फिरॉमिना है उसको क्या करेगी कम करेगी जो भी एयर यहां पर एंट्रेप होगी जो भी गैसे एंट्रेप होगी वो जब एयर यहां पर प्रे magic दिखाना हो तो आप उनको ऐसा magic दिखा सकते हो कि बेटा देखो एक गिलास हमारे पास है और गिलास के अंदर यह रुमाल है ठीक है यह क्या है एक रुमाल है और इसको हम लोग एक पानी से भरे हुए बरतन के अंदर डालेंगे और फिर भी यह जो रुमाल है वो आपका गी तो क्या होता था कि जब इस ग्लास को बिल्कुल उल्टा करके इस वीकर के अंदर लेके जाते थे तो इसके अंदर जो एयर होती थी वह इस ग्लास में पानी के आने को क्या करती थी रोकती थी तो क्या बेटा सेम टाइप का फिनॉमेना यहां नहीं होगा जब हां बैक बॉ प्रेशर के साथ जब हम इसको भेजेंगे जब भेजेंगे तो ठीक हो जाएगा ठीक है सर आडियो कमेंट्स लेने के लिए डिस्कॉर्ड यूज कर सकते ऐसा कुछ होता है कि आप मुझे तो पता ही नहीं ठीक है कोई बात ने है फिलाल समझ में आ गया बालग इसको आपको ठ यहां तक बताईए अगर समझ में आया कि नहीं आया ठीक है यहां तक के लिए है कि दूसरा था बेटा मड़ बॉल फॉर्मेशन मड़ बॉल मतलब मिट्टी की गोलियां तो क्या होता है कि यह जो आपका जो सेंट फिल्टर है इसमें उपर से जो एयर वगयरा है डस्ट पा एक होता है तो डस्ट पार्टिकल क्या होता है सैंड बैठ के अंदर पहुंचने लगता है और इखट्टे होने लाते हैं और समय के साथ यह छोटी-छोटी गोलियां बनने लगती है और थीक है है ठोड़े टाइम के बाद मैं यह मड़बाल क्या करते है सारे के वाइड को बंद कर दीटी है ठीक है थाड होता है क्रेकिंग ओinden अपर की की जो इंड लेयर होती है वह हूं आपकी fine होती है और नीचे की जो जो कोडसर होती है आपको मालुमा fine सेंड में अपैस्पान की वह सोती 2014 गाल तो श्रिंटिकाई की वज़े से जॉती है cracks पर जाते है और यह time के सासी cracks होते है वह बढ़ते जाएंगे और इस जो यह जो क्रेक्स होंगे इनमें इम्पूरिटी भी जादा जाएंगी ठीक है के लिए हो गया तो यह कुछ इसमें ऑपरेशनल ट्रबल थी फिर होता है आपका ड्याल मीडिया फिल्टर इन मल्टीमीडिया करने का तो ड्याल मीडिया होता है लार्जर एंथ्रसाइट एक टाईप कोड होता है एक activated carbon type जिसकी specific gravity क्या होती है 1.55 जबकि sand की जो specific gravity होती है वो लगब-लग 2.7 होती है तो sand से हलका होता है तो इसको उपर की layer में रखा जाता है उसके नीचे sand की layer रखी जाती है ठीक है तो यहाँ पर दो तरहा की particles आपके पास रहेंगे larger anthracite grain specific gravity 1.55 is provided as 30 to 60 cm depth of filter media and below this smaller sand grain जिनकी specific gravity 2 2.65 होती है इनको यूज़ करता है इसी तरह से multimedia filter होंगे तो जैसे dual media filter उसी तरह से multimedia filter है ठीक है हाँ negative head air binding negative head की वज़े से air binding होती है है ठीक है निगेटिव head की वज़े से air binding होती है मड़ बॉल में निगेटिव एड निऄं होता है, निगेटिव हेड मड़ बॉल formation में help करता है, क्यों? क्योंकि ये जो dust particle होगे, निगेटिव हेड की वज़े से क्या होगे, suction effect होगा, ये अंदर क्यों खिचेंगे, अंदर क्यों खिचेंगे, और प्रेशर के थुरू जाएगा ठीक है यह टैंक की फॉर्म में होता है इसका डायमीटर देर से तीन मीटर होता है हाइट या लेंग चे वह 3.5 से 80 होती है और क्योंकि प्रेशर फिल्टर है तो इसमें जरूरी नहीं है कि आपका वर्टिकल डाउनवर्ड फिलो ही हो आपका होर 12,000 लीटर पर मीटर स्कार पर अवर ठीक है use for clarifying softened water and industrial plant कहाँ पर यूज करते हैं इंडिस्ट्रव प्लाइंड में यूज करते हैं जहां water requirement बहुत जाद है थीक है चलिए सर वैक वासिंग के लिए ही rapid sand filter में पूरली graded sand लेते हैं नहीं नहीं वो purpose नहीं है क्या करना है हमें voids का size बड़ा रखना है अगर आप well graded sand रख लोगे अगर sand आपकी well graded होगी तो क्या होगा यह माले लिजे बड़े particle है यह क्या है बड़े particle है ठीक है अब well graded sand होगे तो यह छोटे particle यहां भर जाएंगे फिर उन से छोटे particle क्या होंगे वो इस in voids को भी भर देंगे तो बेटा गर bell grading हो गई तो voids तो सारे खतम हो गए तो पानी कहां से निकलेगा इसमें से तो पानी निकल पाएगा इसमें से तो concrete जैसा हो गया फिर तो तो इसका जो water निकलेगा यहां से बट उसका rate जो होगा वो बहुत कम होगा जबकि हम rate क्या चाहते हैं high rate चाहते हैं तो high rate के लिए क्या करना पड़ेगा voids का size हमें बड़ा रखना पड़ेगा कि पानी इसमें से क्या हो तेजी से निकले पानी क्या हो तेजी से निकले और फिर इसकी efficiency कम हो जाएगी इसलिए यहां पर जो हम लोग effluent लेते हैं वो sedimentation with coagulation कर लेते हैं याद रखे का rapid sand filter हमेशा तभी यूज़ करेंगे जब इसके पहले क्या हो coagulation plus sedimentation हो रखा हो ताकि इस पर आने वाला जो load है वो already क्या है? कम है already क्या है? कम है बासर में आगे जबकि जो आपका SSF था ठीक है? सिलो सेंट filter उसमें हमने क्या कर रखा था? वहाँ पर भी हमने 6 से जादा नहीं लिया था exactly well grading वहाँ पर भी नहीं करेंगे नहीं तो फिर वाटर नहीं निकलेगा अब देखे जो कुछ भी है जो कुछ भी अभी तक पला उसकी फटा-फट समरी है यह आपके पास सिलो सेंट filter डैप्ट ओफ फिल्टर धाई से साड़े तीन मीटर प्लान एरिया 100 से 200 मीटर स्क्यार जो इसका जो D10 है वो 0.2 से 0.3 D60 upon D10 5 डिजाइन पीरिड दस साल डैप्ट ओफ सेंट 90 से 110 सेंटिमीटर नहीं कि एक मीटर फ्रिकेंसी ऑफ किलीनिंग एक से तीन महीना रेट ओफ फिल्टरेशन 2400 से 4800 लीटर पर मीटर स्क्यार पर डे या 100 से 200 लीटर पर मीटर स्क्यार पर आवर रेपिड सेंट फिल्टर का जो होता है इसका लब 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 टीज गुना होता है इसका कितना होता है तीज गुना होता है रेपिड का एफिशेंस वेक्टर रिमूवल 98 से 99% कहां यूज नहीं कर सकते अगर 50 ppm से जादा टर्विटी इसको यूज नहीं कर सकते इस डिजाइन फर मैक्सिमम डेली डिमांड डिश्चार्ज अपॉन रेट ओ फिल्टरेशन करोगे तो इसका प्लान ही रिया जाएगा ठीक है रेपिड सेंट फिल्टर की यूनिट जो आती थी जहां क्यू प्लाइन कापसिटी है मिलियन लीटर पर डे में देश्चेवाइबों डींट 1.2 से 1.8 और मैंने बोला थां 1.3 से 1.7 या 1.2 से 1.7 भी कहीं के लिखा मिल सकता है सैंड लेयर की डेप 795 सेंटिमीटर टेंट 1.35 से 0.55 mm टेंक की डैप्थ 2.5-3 मीटर, ठीक है एरिया 10-80 मीटर स्कार इच उनिट, रेट ओफ वाशिंग 15-90 सेंटी मीटर आइस पर मिनट, रेट ओ फिल्टरिशन 3,000-6,000 लीटर पर मीटर स्कार परावर, सिलो सेंट फिल्टर का लबल लगए 30 गुना, अच्छा यह और समय लिजेगा, कि इसमें नीचे जो लेटरल पाइप्स लगे होता है, इस तरह के बहुत सारे पाइप्स होता है, परफोरेटिट, इस तरह के बहुत सारे क्या होता है, परफोरेटिट पाइप्स होता है, जो कि एक मेन पाइप से कनेक्ट होता है, जो कि एक म तो इसमें क्या होता है यह पढ़ लिजेगा कि cross section area of manifold is equal to two times cross section area of lateral तो यह manifold हो जाएगा main pipe और cross lateral जो हो जाएगे side वाले पाइगा, इसका cross section area उसका double होता है cross section area of each lateral is equal to two to four times cross section area of perforations इनिट, total cross section area जो यह important है, जो cross section area होता है perforation का, वो filter के total area का 0.2% और यह length of each lateral upon diameter of lateral जो है वो आपका 60 से जादा नहीं होना चाहिए, लंबाई जो है वो diameter के side गुना, चार से 5% जो filter water होता है वो back washing के लिए use करते हैं ठीक है और 30 मिनट का समय लगता है तो यह हो गया sum up, इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे disinfection, but as usual हमेशा कितर है, पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग करेंगे questions, पहले हम लोग करेंगे questions, चीक है बढ़ी चलिए यह आपका पहला question फटाफट कीजिए से, आया किसी का answer, एक बात में यह बता हूँ, आपको की environment के numerical जित्ते difficult लगते हैं, होते नहीं है, बहुत easy होते हैं, हम लोग सोचता है, data वेटा, यह मैंने भी क्या, मैं भी पुझे भी लाइपले लगता था, जादे तर data question में given होता है, सवाल देखिए क्या कहा रहा है, सवाल देखिए क्या कहा रहा है कि, the water treatment plant of capacity 1 meter cube per second has filters of dimensions 6 meter into 10 meter, तो जो filter का area आपके पास है, वो 60 meter square है, चलो, loading rate to the filter is 120 meter cube per day per meter square, when two of the filters are out of service, for backwashing, the loading rate in, ठीक है, आप से पूछ होगा है, चलो, a water treatment plant of capacity 1 meter cube per second has filters of इतना, तो जो water treatment plant है, उसी capacity कितनी है, 1 meter cube per second है, इससे इतना discharge आपका वो आ रहा है, और loading rate जो है, वो filter का वो कितना आपके पास, 120 meter cube per day per meter square है, ठीक है, चलिए, देखते हैं, तो आप यह बताओ, जो loading rate है, वो कितना है, 120 meter cube per day और per meter square है, मान लो जो total area आपके पास available है, प्लान का, थुड़ दिर कोई से हटाओ, मान लो जो total area है, आपके पास available वो है, वो area कितना है, आपके पास ए है, तो आप एक दिन में कितना पानी साफ कर सकते हैं, कुछ बच्चों का आंसर भी आ गया है, बहुत बढ़िया है, तो 120 meter cube per day meter square यह आपका loading rate था, अब मान लो हमारे पास जो total जितने भी bets हैं, उन सब का जो combined area है, वो A है, यह आप ऐसा कर लो, मान लो हमारे पास n number of bets हैं, कितने हैं n number of filters हम लोग use कर रहे हैं, तो एक का area कितना है, 60, तो n का कितना होगा, n into 60, यह हो गया, अब जो plant की जो capacity है, वो कितना है, 1 meter cube per second, तो यह एक second में कितना पानी दे रहा, 1 meter cube, तो एक पूरे दिन में कितना पानी देगा, इसको 86,400 से multiply कर दें क्योंकि एक दिन में कितना होता है, इतना ही तो होता है, इतना ही तो होता है, तो आपको क्या मिल गया, इतना meter cube पाणी पर day आपको मिलेगा आप इन दोनों को equate कर दो do equate करोगे तो यहां पर आपकी n की value है जाएगी यहां पर क्या जाएगी आपके पास e vail चरये तो n अन आपके पास हो जाएगा ऑपos n is basically आपके पास हो is equals to आपके पास हो जाएगा N is equals to आपके पास हो जाएगा 864 00 upon 120 into 60 तो यह मेरे खाल से साथ यह value आप solve किज़ेगा 12 भाई की, यह value कितनी आईगी आपके पास 12 अब क्या कहा रहा है कि आपके जो दो filter थे वो out of service हो गए दो filter जो थे वो आपके क्या होगे, out of service होगे तो आप filter आपके कितनी रह गए दुबारा समझा दूँगा don't worry, दुबारा समझा दूँगा हाँ, सर मैं तो answer कि unit match करके भी आप काफी चीजे कर सकते हो इसमें ना आप यह जो चीजे हैं इनकी unit से भी समझ सकते हो ठीक है, चलो मैं एक बार फिर से आपको समझानों, पहले यह समझाओ, ठीक है यहाँ पर हमें दिया हुआ क्या है, एक तो मेरे को जो दिक्कत रहेगी, main वो यह रहेगी कि यहाँ पर space लिखने के लिए limited है तो मैं क्या करता हूँ, पहले इस चीज़ को ऊपर ऊपर पहुचा देता हूँ ठीक है, ताकि जो मैंने calculation की है, वो कहीं जाए ना इसको ऊपर लिख देता हूँ, अब मैं आपको समझा रहा हूँ, क्या समझा रहा हूँ, इसको गायब कर दो पहले जान से समझेगा, क्यारा एक water treatment plant है, जो एक second में एक मीटर क्यूब पानी साफ करता है, क्या करता है, एक second में एक मीटर क्यूब पर second, अब ये पानी कहां से साफ होता होगा, आपके पास इस तरह के बहुत सारे filters होंगे, filter units होती है, अलग-अलग, ठीक है, ये बहुत सारी आ इस तरह के से एक unit है, ये कितनी इस तरह के आपके पास मालो N unit है, तो बेटा ये जो total area होगा, ये जो total area होगा, वो कितना होगा, आपके पास 60 N होजाएगा, total area कितना होजाएगा, 64 N because एक का area N है, अब यहांसे 1 second में, इस पूरे plant से 1 second में कितना पानी सारे, 1 meter cube, या लिख ह क् पूरे को मैं चाहूं तो हटा कर सिमपल सा लिख सकता ओ एट सिक्स फूर डबल जीरो सेकंड अब मुझे बताओ यह भी सैकेंड है और यह भी सैकंड है खतम हो गया तो आपको क्या मिल गया यह सीधे सीधे आपको मिल गया एट सिक्स फूर है डवल जीरो मीटर कुछ इतना पानी मुझे मिल गया ठीक है अच्छा ça अब दूसी तरफ क्या नहीं कि इसके जो ये एक यूनिट है कि कर infra यहां यह जो फिल्टर के जो इनिट है वहाँ से 120 मीटर क्यों पानी इसके एक मीटर स्कॉैर से एक दिन में मिलना है तो इस फिल्टर के एक मीटर स्क्वाइर एरिया से कितने से एक मीटर स्क्वाइर एरिया से एक दिन में 120 मीटर क्यूब पानी मिल रहा है तो अगर वैल्यू आजाएगी एन बराबर देगा एट सेक्स फोर डबल जीरो अपन वन ट्वेंटी इन्टो सिक्स्टी और यह वैल्यू आई कि 12 मतलब क्या है यहां पर आपके पास बाहरा यूनिट है यहां पर किती दिख रही है तीन दिख रही है आप यहां पर एक यूनिट जो है अब क्या यह आपक यह कहा है वैओ पर विटी फिल्टर स्यूप आ अउट ऐस दो संब्सल्टाल क्या अब आपके फिल्टर कितने बचे फिल्टर रह गें 10 सिल्टर के तनी देंड़ गें 10 तो कितर सार आउट तु एक ऑस्टो के तिस包括 उमिन बदाने अब रिवर्स का area कितना है 60 तो 10 unit का कितना area होगा 60 into 10 यह area हो गया यह loading rate हो गई और यह value किसके बरावर होनी चाहिए 864 00 के बरावर होनी चाहिए तो यहां से आपके पास X क्या जाएगा 864 00 upon 60 into 10 इसको solve कर लिजेगा यह value आपके पास रहेगी 144 मीटर क्यूब पर डे पर मतलब पहले जहां एक unit से एक घंटे में 120 मीटर क्यूब पानी साफ हो रहता अब कितना करना पड़ेगा 144 करना पड़ेगा तभी आप क्या कर सकते हैं जो हमारी जो capacity है उसका फुल्फिल कर सकते हो क्लियर हो गया कि नहीं हो जल्दी बताइए वह यह लाइक्स की गाड़ी अटकी क्यों पड़ी है 195 पर इत्ती देर से 200 पिलस्त हो जाने चाहिए तरवी तक क्लियर हो गया ठीक है बई तो मैं सही बताऊं तो यह environment का question कम था और reasoning का question जादा था ठीक है environment का question कम था reasoning का question जादा था कोई भी बालक ऐसा जिसको समझ में नहीं आया हो तो हमने कुछ नहीं किया इसमें जो simple basic equation बनाते थे हम लोग 9th class में वह equation हमने बनाई है और कुछ नहीं ठीक है वो simple equations बनाई है बुक के तरीके से करते थे थोड़ा सा complicated हो जाता है ठीक हमने अपना basic equation बना के वैसे कर लिया तो इन कंपेडिंग स्लो सेंट फिल्टर स्सेफ एं रपिट सेंट फिल्टर आड़ सेफ विच आप दी फॉलिंग इस एन इंकरेक्ट स्टेटमेंट गलत क्या है स्सेफ रिक्वाइब लार्जर एरिया फॉर इट्स इंस्टॉलिशन ओके कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन ऑफ रैपिट सेंट फिल्टर यह तो ज्यादा complicated है इसकी कॉस्ट कैसे कम हो सकती है न इंकरेक्ट पूछा है ना तो यहीं हो गया आंसर फिर भी देख लेता आगे depreciation of SSF is lower SSF cannot meet variation the demand SSF requires cleaning at a frequency of one month नहीं ठीक है तो जो इनकरेक्ट है वो यही है चलिए सवाल कीजए विच आप फॉलंगी इसका इनकरेक्ट रिगार्डिंगा सिलो सेंट फिल्टर हम अभी वही कहां पहले थेओरी वाले करवा दो फिर depreciation मतलब जिनकी वैल्यू जो है वो कम होती है पताया यी कोई dislike करने वाला था वो दुबारा दिसलां कर दा तो अधे फिर उसे लगा अरी मैं तो dislike पहले कर चुका अध्य दॉबारह किन लिदे था चलो चलो विचाव दी फॉलिंग इंकरेक्ट इकार दिंगा स्लो सेंफिल्टर इंकमिंग वाटर शुद नॉट बी टीटिटिड वाई को एगुलेशन ये बात तो सही है ऐसे सब मैं तो नहीं करते हैं दूसरा है कह रहा है डैप्ट वाटर शुद भी डबल दी डैप्ट व फिल्टर सेंग आपको मैंने क्या बताया था कि स्लो सेंट फिल्टर में जो सेंट की डैप्ट आपको याद हो का पूरा डाइग्राम बना कर बताया था कि जो वाटर की डैप्ट थी वो फिल्टर सेंट की डैप्ट के लगबग बराबर होती है ना की डबल लगबर बराबर होती है ना की ड यह भी 1.2 मीटर के आसपास हो तो इसको जो आंसर है वो B है ना कि C ना D D तो करेक्ट है भाईया D तो करेक्ट है गलत थोड़ी ना D करेक्ट regarding slow sand filter कि लिनेंग्च भी दवाई वैक वासिंग एक वाशिंग इबात तो सही है ना वैक वासिंग कहा करते है धriebट से इन करते है जो सैंग फ्ल्टर में करते हैं तो क्या करते हैं ये स्फिलों सेंट फिल्टर में वैक व्हासिंग करते हैं थो से इंम कमिंग वार्ट शुट नोट बी ट्रीट इल्यश त्या जाता है किया पहलेश्चा थे पीट सेंट फिल्टर में होता तो पहला इसके लिए रैप इसके लिए सभीध्याइ नहीं साथ है cleaning should not be done by backwashing बात तो सही है loss of head इतना limited बात तो सही है गलत कौन सा है को कि कह रहा है depth of water should be double the depth of filter sand जबकि हम बोलने कि जो depth of water होती है वो filter sand की depth के बरावर होती है ठीक है तो आप सवाल थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए slow sand filter है और यहां पर incorrect पूछा हुआ है uniformity coefficient of filter sand is achieved by D60Y D10 ही होता है क्या अगला सवाल अगला सवाल which of the following filters will produce water of high quality with respect to the bacteriological property ठीक है parameter तो slow sand filter best होता है यार वेक्टिरिया के लिए slow sand filter बढ़िया होता है जाना अगला सवाल अगला आगल दिए यार works सेंट अड्मिटिंग वाटर यहीं सही एस ऐसे सेट के लिए अंसर दी होगा अंसर दी होगा है ना भाई यह सही बात है अगला सवाल आ यह बाइंदिंग इन रैपिट सेंट फिल्टर सिस एंग्साइट वाई टिक अबया तो एर बाइं निंक कव अती है एर बाइंदिंग कव अती है रैपिट सेंट फिल्टर नहीं तो आंसर D होगा, निगेटिव हैट की वाज़े से एर बाइंडिंग वाली प्राबलम होती है, चलिए अगला सबाव, इन विच टीटमेंट युँ डीटिमाल रिखिक य्या मजऑ व्याम जो भी काऊ, रे वीच टीटमेंट उनिटि समिट्स जे का फ़ार्म, सेदिमेंटेशन तांक, कोगोलेशन टैंग, रैपिट सेंजर मों रेपीड रितर, समों रेचिं पहले के dafür, अगरा सवाह सिग दा मैकसिम मैं स्पेसिंग ऑफ लेटरल इना रैपीट संडर तो लेटरल और मैनीन फोल्ट मैं आपको बताया था यह मेंब पाइप जया है वह मैनी फोल्ड है और जो इसमें दूसरे पाईप साके 7 नियू आपके लेटरल सेंटिक है तो इनकी स्पेसिंग मतानी तो बहुत बढ़िया काफी बच्चों को मालुम है इसकी जो स्पेसिंग यह भी होती है 30 cm ठीक है 30 cm 100 cm बहुत दूर हो जाएगी एक एक मेंटर आधर में, 30 cm होती है, ठीक है, बट फिर भी ये कुछ पॉइंट से इनको पढ़ ली जेगा, following are some general rules, may be observed in the design of an underneath in a system, consisting of central manifold and a little, central pipe manifold और बाकि लेटल, ठीक है, ये कुछ पॉइंट से, पढ़ लेना, याद रक्सर को तो ठीक है, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है, कोगि इतना ज़्यादा याद करना difficult होता है, now, the ratio of length to diameter of the little should not exceed, the L upon B का ratio आपका बताया, L upon D का, ये 60 से जादा नहीं होना चाहिए, the spacing of the little cell भी from 15 to 30 cm, तो maximum 30 होगी, the ratio of total area of perforation to the entire filter area में भी भावं 0.003, 0.003 का मतला है, 0.3%, कितना? 0.3%, ठीक है, ये याद रक्येगा, the spacing of perforation along the littles में बरी फ्रों 80 mm for perforation of 5 mm diameter, to 200 mm for perforation of 12 mm, तो माली जो little pipe था, इसके अंदर भी क्या होंगे? perforation बने होंगे, छेद बने होंगे, तो ये जो छिदर है, ये जो perforation है, इनके बीच की spacing, तो अगर 5 mm diameter का है perforation तो 80 mm, और 12 mm diameter का है, तो 200 mm, तो इतना data आप ऐसा चैसे याद नहीं कर सकते, लेकिन आप जो questions करोगे, बार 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 तो अपने हाप याद हो जाएगा, अपने हाप याद हो जाएगा, ठीक है भीया? अगला सवाल, the rate of filtration of a slow sign filter, slow sign filter का rate आपने बताना है, rate of filtration of slow sign filter, जब हम यहाँ पढ़ते हैं, तो पता नहीं क्यों जादा याद रहे जाता है, कुल्दीप कह रहे हैं, सर में आपका बहुत पुराना student हो जाएगा, देखो आप न, यूट्यूपर वीडियो देखो कुछ की how to retain for long time, हैं, कैसे चीजों को लंबे समय तक retain किया जाएं, तो चीजों को लंबे समय तक retain करने कद क्या देखो आता है, पहला आम जब कोई चीज खुद से पढ़ते हो, तो हमें केबल 10-15% long term तक retain होता है, बाकि हम लोग भूल जाते हैं, बाकि चीज़े हम लोग क्या करते हैं, भूल जाते हैं, अगर हम किसी चीज को सुनते हैं, तो वो 20-30% हमें उसका याद होता है, और अगर audio visuals हो, चीज़े दिख भी रही हैं, चीज़े सुनाई भी दे रही हैं, तो हम लोग उसका 60-70% जो हैं, तो यहाँ पर चीज़े discussion होता है, ठीक है, discussion के थूरू चीज़े हो जाती है, बैसे में जो करा रहा हूं, वो sufficient है, बट भी अगर आप engine services के पिरी के questions कर सकते हो, तो बहुत बढ़ी हो जाएगा, बहुत बढ़ी हो जाएगा, ठीक है, तो दर रेट ओ फिल्टेशन आप सबको वालिम है, 100-200, लीटर पर आवर पर मीटर स्क्राइर, ठीक है, पर आवर पर मीटर स्क्राइर, यूनिट का ध्यान रखेगा, यूनिट होगी तो चेंज फिर गलत रहेगा, अगला सवाल, और एक जो अपने lecture's के एक खास बात यह होती है, चाये मेरे lecture's यहाँ हो या वहाँ हो, मेरे lecture's में एक चीज उती है जो मैं कोशिश करता हो, वो होता है एक theory, और theory के तुरंट बात question, theory के तुरंट बात question, यह कोई नई चीज नहीं है, हम लोग बचपंग से लेकर क्या होता है हम जब भी कोई किताब पढ़ते हैं उसके पीछे एक exercise दी होती है वो क्यूं दी होती है exercise वो उसे question bank भी लिख सकते थे उन्होंने उसे exercise क्यों लिखते है question क्यों ने लिखते है वो exercise इसने लगते है ताकि जो आपने theory पढ़ी है जब आप उसके questions को practice करोगे तो उन्होंने उसका नाम दिया है exercise तो उन questions के तुरू आपके दिमाग की क्या होती है exercise होती है और जब दिमाग की exercise होगी तो कहीं ना कहीं दिमाग पर जोर पढ़ेगा तो दिमाग भी कहेगा भाया इन चीजों ने इतना जोर डाला है दिमाग तो इनको याद तो रख लें कुछ समझ रहें तो basically हमने अभी theory पड़ी और फिर उस पर questions कर रहे हैं तो हमारे दिमाग की exercise हो रही है जिससे यह longer time तक क्या रहेगा रीटेन रहेगा तो यह मेन वहसे होती है कि आपको क्यों चीजें याद रहे जाती है क्यों चीजें याद पड़ो कि थोड़ा सा आप थोड़ी बाद theory पड़ो तो उस पर question जरूर करो चाहिए ठीक है कम पड़ो लेकिन question जरूर देखो उसके तो वो लॉंग समय तक आपको क्या रहेगा याद रहेगा in water treatment plant rapid gravity filters are adopted to remove dissolved organic dissolved solids and gases bacterial and colloidal solids floating solids and dissolved inorganic solids कौन है बही जो इसका अंसर दी दी रहे है कौन है जो इसका अंसर दी दी रहे अधे rapid gravity filter हो, चाहे slow cell filter हो, दौनों का काम यह होता है, क्या, bacteria and colloidal solid, ठीक है, इनको खतम करना होता है, 90% तक वेक्टिरिया खतम करता है, और यह meaning colloidal solid जो sedimentation के थूरू खतम नहीं हो पाई, जो sedimentation के थूरू खतम नहीं हो पाई, उनको हटाएगा, ठीक है, उनको हटाएगा, floating solid तो screening करते है, floating वहला तैरने वाले, बड़े-बड़े, उनको तो काउन करेगा, floating को, तो screening कर रखिया, सुरू, ठीक है, SSF कभी इस काम, दौनों का काम सेम होता है, simply supported filter हो, चाहे, rapid send filter हो, दौनों का काम सेम होता है, दौनों का भी एक साथ यूज़ होता है, दौनों का भी एक साथ यूज़ होता है, नहीं, या तो slow send filter यूज़ करेंगे, या rapid send filter यूज़, दौनों का काम एक है, ठीक है, बस efficiency थो सपोरली पानिकर देगा तो डिमान पूरीद निंयों पाईगी तो जहाँ पॉपलेशन का में वहां सिललो संफल्टर से असस रहते पॉपुलेशन जादा है जहाँ पानी जादा चाहिए वहाँ पिटम फिल्टर लगाना पड़ेगा इतनी सी बात है ठीक है मैंने बोला कि simply supported मैंने simply supported filter वो दिया क्या है हो सकता है चलो ठीक है और गैनिक भाईया क्या वैक्टिरिय तो खतम करेगा और गैनिक compounds को भी वो सब उसी माद एगा colloidal solid जो होंगे उसी में आजएगा सब आपका ठीक है बात सब्सक्राइब में आ गए ही के नहीं आई है अगला सवाल कि आफ्टर क्लीनिंग का सिलो सेंट फिल्टर फिल्टर वाटर इस नॉट यूस्ट फॉर हाँ एफिसेंसिया ऐसे सब की जाधा होगी है अच्छा हो सकता है मैं सिंप्ले सपरेट बोल यह हूं तो आफ्टर क्लीनिंग का सिलो सेंट फिल्टर सब को इसका मालूम है कि 24 से 36 घंटे तक के लिए इसको हमें क्या करना पड़ता है ऐसे छोड़ना पड़ता है यह देखिए यूपी प्यस्ट का यह फिवरिट क्वेशन 2004 में पूछा 2013 में पूछा फिर पूछ सकता है अगला सवाल The particle Around 1 micron बेटा जब particle का size micron में दिया हो तो समझ जाना colloid है समत जाना colloid है उसका हम sedimentation के थूफ साफ नहीं कर सकते ठीक है तो उसका हम साफ किस के थूफ करोगे? Filtration के थूफ करोगे किस में? Filtration नाथ यइल्ड ऑफ रैपिट शेंड फिल्टर इस डेटे तो स्लेंद फिल्टर किता था 30 ताइमिस है ना 30 गुना इसका ये किया आज हनुत ना थिक स्लम हमाटले वह सर्बाइशन है ролika अगला सवाल दा स्टेंडर देट ऑुफ फिल्टरिशन थुआ रूव कि इस मली इस यूज वल है अब यहां पर प्रॉबलम यह कि पर운데 marketing मीनेटरe स्क्थर दे रख था है कि तक दे रखाए पर मीनेट पर मीटरे स्क्था यह को एक है तो अभी हाry पर देखना हमने कितना बोला था उसका 100 से 200 कुरण सों ज की वहां था 100 से 200 लीटर पर मीटर स्वार पर आवर स्क्वार स्क्वाइट तर 50 के बीच हो जाएगा आपका पचास से सौ तो पचास से सौ वाली जो रेंज है ठीक है अगर हम हाईर साइड में जाए तो जो बी वाला ओप्शन है वो सबसे बढ़िया लग रहा है ठीक है किलिर हो गया हाँ लिसेंट पर गार भी फॉलो कर सकते हो तो इसका अंसर जोगा वह असी से क्या होगा आपका सव होगा ठीक है असी से सव वाई लॉट 50 तो 60 को कि 50 तो 60 एक बहुत छोटी रेंज है कभी बिना इनकी देंज बिलकुल इंदम इतनी फिक्स नहीं होती पचास से 60 मिल शिक्स् इस वज़े से ज्यादा थोड़ा सा हायर साइड में इस रेशो में जाए बाकी जो बुक के थुरू अगर मैं आपको बताना चाहूं तो एक्जेक्ट ली ठीक है तो मैंने आपको डेटा दिया था एक सेकंड वेट कर लीजेगा अगर रैपिट सेंट फिल्टर का ही देख कि सह गार ⁈6000 था तीन हजार से 6000 लीटर पर मीटर स्कार पिरावर ता तो बहिया इसे भी अगर आप डिवाइड करोगे 30 से बिसाटर से करोगे ना पर मिनट निकालना लृइंट से करते हैं तो कितना आएगा यह Risute its critic مीवाट आगई आप तिन यार से 600 करोगे तब फी वह बात आगी ठीक है तो इस बड़े से सो तक में जानाawn कि वो कर दे है तो मैंने आपको पहली बताया था इस तरीकी का question में न हमेशा आपको confusion रहेगा क्योंकि जो आपने पढ़ा है वो exactly वैसा दिया नहीं होगा वैसा exactly आपको दिया नहीं होगा ठीक है याद अकिका objective में हमेशा right option की बात नहीं होती है most appropriate option जो होता है हम उसकी बात करता है अगला सवाल the effective size of send filters using slow send filter में आप जो effective size उस करते हो पार्टिकल का वो कितना होता है डीटेंड डीटेंड हाँ जी सुलो सेन फिल्टर का जो डीटेंड होता है वह आपका कितना होता है कि अगरे जादा नहीं होंगे अब कमी बच्चे होंगे कमी बच्चे होंगे तो पॉइंट उसे पॉइंट फॉर की रेंज में सबसे बढ़िया option जो आ रहा है वापका option ए आ रहा है 0.25 से 0.35 अगला सवाल इन रेपिड ग्रेविटी फिल्टर रॉव वाटर फ्रॉम रेजर वायर इस सप्लाइड आ इंपूट ना आंसर क्या रहेगा इसका सी ही रहेगा आपका कुएगुलेशन विस सेडिमेंटेशन हाँ भी वाला आपका रैपिड का रैपिड का जो वैल्यू थी आपकी वह 0.35 से 0.55 ती यह हो गया आपका ठीक है अगला सवाल दीजे भाया यह आपका रैपिड का यह आपका रैपिड का डीट आ गया यह आपका रैपिड का रैपिड सेंस न्हीं तो है साइज यह हो जाएगा आपके पास और सी यू आपका 1.37 सी आंसर हो जाएगा ठीक है अगला सवाल दा क्लीनिंग ऑफ सिलो सेंट फिल्टर इदनवाई स्क्रैपिंग ऑफ टॉप लेश ऑफ सेंट एंड एडमिटिंग वाटर बिल्कुल यह पहले ही कर चुका है रिपीटिड है तो इसी हो जाएगा अगला सवाल क्लीनिंग ऑफ रैपिड सेंट फिल्टर इस डन भाई क्लीनिंग ऑफ रैपिड सेंट फिल्टर इस डन भाई प्रोवाइद नूसेंट अल अफ ट्री मेंशन इस क्रैपिंग ऑफ टॉफ लेख बास इंट आंसर क्या होगा बैक वाशिंग ऑगा रैपिड सेंट फिल्टर इन अगला सवाल रिपीटेट क्वेशन है वही क्वेशन आगे आपका फिर से दुबारा रिपीटेट क्वेशन हो गया ये की जिवाया वाटर पुरिफिकेशन इटर्स इटी इस दिए टो यूज एपिट सेंट फिल्टर आफ्टर सेंट इमेंटेशन तैंक विर दी फॉल्विंग डिटा डिजाइन लोडिंग रेट पर फिल्टर 200 मीटर क्यूब पर मीटर स्कार पर डेड़ डिजाइन फिलो रेट पॉइंट 5 मीटर क्यूब पर सेकेंड तो टोटल कितना हो रहेगा एक्स इन्टो 55 पच्पन अब तक 56 ठीक है और एरिया को जो हम लोग सर्फिस लोडिंग रेट से मल्टिप्लाई करते हैं तो हमें टोटल वाटर मिल जाता है तो इसको 200 से मल्टिप्लाई कर देंगे देखो इसकी जो यूनिट है इसकी जो यूनिट है वो मीटर स्कार है इस दिजाइन फिलो रेट है वो है 0.5 मीटर क्यू पर सेकिंड और इसको मैंने मल्टिप्लाई कर दिया 864 00 से ठीक है तो यह क्या मिल जाएगा पर सेकंड का बन जाएगा पर देग ऐच सिक्स पूर डबल जाएगा तो यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा आपके पास basically per day, तो हमने क्या किया, कि देखो इस meter square से meter square हो जाएगा cancel, तो left side में भी बना meter cube per day, और right side में भी बना meter cube per day, तो क्या करते है, जो surface loading rate होता है, उसको surface area से multiply करते हैं, तो loading rate मिल जाता है, surface loading rate को area से multiply करेंगे, तो loading rate मिल जाएगा, तो कितना है 200 meter cube per meter square मिल रहा है, पर meter से, एक meter square से 200 meter cube मिल रहा है, तो total area से कितना मिलेगा, multiply कर दिया, total area कितना होगा, एक का 55 है, तो X है कितना होगा, X into 55, एक सेकेंड में कितना पानी मिल रहा है, 0.5, तो 86,400 सेकेंड में कितना पानी मिलेगा, इसको multiply कर दिया, skip नहीं करना है, बेटा इजी क्वेशन है कहें इस्किप कर रहे हो क्यों इसकिप करना है तो नमबर फिल्टर शार जाएंगे आपके पास X की वैल्लीू है जो मैं आपको सिंपल सा एक्वेशन बनाना सिखा रहा हूं और इसमें कुछ आपने करना ही नहीं और डेटा भी आपको ऐसा दिया हुगा है कि सॉल वीजली हो जाए तो सॉल वीजली हो जाए ठीक है इसको सॉल कर ले ना या रिच्वर्च ओक चॉबालिस लग लव फूर आंशर आए गफ और पॉंट सम्टेक अन आए थी कितना रही फॉर पॉंट सम्टिंग आए का न पॉर पॉंट सम्टिंग का मतलब फाई तरीपैंट कं वेल सॉट यहां सुरी हाँ 3.something आएगा अगर 4.40 से जादा होता तो 4.something आता 4.40 से कम है न तो 3.something आएगा तो इसने यूनिट की तरह की चार आंसर इस 4 ठीक है अगेन मैं फिर कह रहा हूँ इस question में कुछ था ही नहीं हाँ यूनिट एक परोज से कर दिया बिल्कुल बच्चों वाले तरीके से हमने तो एक एक एक्वेशन बनाई और इस equation को बनाकर solve कर लिया उस equation को बनाकर क्या कर लिया solve कर लिया ठीक है समझ में आ गया हमने क्या किया हमने मान लिया बच्पर में मानते इतना कि मान लो था ये क नंमबर और फिल्टर एक्स एं एक का एलिया फिफ्टि-फैब व्याbs आकका कितना होगा Xить इंका ऐड़ स्कॉर एक मीरमी प्वेशन स्कॉर लगा दो सो इतने स्कॉरत से कितना मिलेगा इतना तो इतना टौटल पानी मिलना है चाहिए कितना एक सेकंड में पॉइंट फाइब तो पूरे दिन में कितना चाहिए होगा पॉइंट फाइब को मैंने कुछ और भना किया क्या मैं यूआइब को ही तो एजस्ट किया कि है यूट्ड फिल्टर में एक अप हमेशा सटेनद वाई में रखते हैं यूट्ड फिल्टर मेंमें इक क्योंकि एक यूनिट को आपने डेली बंद करना पड़ेगा बैक वाशिंग के लिए गेट में यू कैस्टन मैंने अट्थाइस सेकंड में किया तर सवाल घड़ी देखके बहुत बढ़िया चलिए अगला सवाल दब पीरिड ऑफ क्लीनिंग फॉर रैपिट सेंट फिल्टर सेम क्षिन रिपीट हो गया 24 चार। गंटे क्लीनिंग और वैक वास क्या क्वेश्टन रिपीट हो रहे क्या है हाँ, the maximum permitted loss of head in a rapid sand filter, rapid sand filter में जो head loss था आपका वो कितना था, ठीक है, तो धाई से 2.5 से साथ 3 था 3 मीटर था, धाई से 3 मीटर, हाँ, धाई से नहीं, ठीक है, ठीक है, धाई से 3 था, the maximum permitted loss of head in rapid sand filter, इसका अंसर है 3 मीटर, इसका अंसर कितना है, 3 मीटर, एक नहीं 3 है, इसका अंसर, आंसर इस 3, ठीक है, ये 3 है, मैंने पता है, आज दिन में काफी सारे questions हैं, जो गलत थे, तो मैंने उनको येक-एक को verify किया, उनके answers को, ठीक है, depth of water जो होती है, इसके उपर वो 102 मीटर होती है, जो head loss होता है, वो ज्यादा होता है, जो maximum loss of head होता है, वो धाई से 3 मीटर होता है, जो पानी की depth होती है, इसके उपर वो एक से 2 मीटर होती है, और जो head loss होता है, वो धाई से 3 मीटर होता है, ठीक है, तो 3 मीटर, तांसर इस थिरी मीटर अगला सवाल इस्टेंडर देट और फिल्टरेशन इन सिलो सैन फिल्टर अब बताओ इनको पकल के मारे अप 100 से 200 होता है अप 100 से 200 मैं मैं स्कोल नूँ ये इसकोल नूँ किसको नूँ बताइए सही बात है क्या होता है यह जो सारे सब्जेक्ट है ना यह मैं जो मेरा ओफलाइन कोचिंग था तो मैं सारे सब्जेक्ट खुद पढ़ाता था यह चाहिए आपका एन्वार्मेंट हो बीम हो सर्वे हो सॉईल हो अब जब से मैंने वहां जॉइन किया फिदर कोरोना वरोन आ गया मेरा ओफलाइन सेंटर हो गया बन अब कोई सब्जेक्ट जब हम पढ़ाते रहते ना तब तक तो उसके टच में रहते तो चीजे याद रहते हैं इतना फैक्ट है कहां तक याद रहेगा जब चीजे इसकी बोजाते हैं दिमाग से ठीक है भाईया अब देखो याद दखो यह सिलो सेंट फिल्टर है यह कह है सब्सक्राइब निचाली है सौरफ पाढ़ने बोला है चलो थिक है तो आप मेरे कहने परिस फैसी पर लगा दो टिक फैस ल क्योंकि सिलो सेंट फिल्टर सेंट लील कम मिलती है। नहीर वाली सब्सके टोлы चले आतें कि अगर रैपीट सेंट फिल्टर होता तो आप हायर वा आया चीक है норм दो मैक्सिम्म लिमिट ली जाती है सफटे को कैसे एक बाद बताओ मानलो तुमने मैक्सिम्म लिमिट यह वाली ले लिए तो तुमने मानलो इसके हिसाफ से डिजाइन कर दिया तुमने मानलिया कि वो दो-so-लीटर पर आवर जो है पर मीटर कर रहा एंट तो तुम इसके थ्रू एरिया निकालोगे तो आपके पास यूनिट कितनी आएंगी माल लो चार जबकि अगर आप इसके हिसाफ से निकालोगे तो यूनिट कितनी आएंगी ज्यादा आप, यूनिट कि आएंगे, आपके पास, ज्यादा, थीक्ए, मालए लो, आगे, फिल्ट्रीर्शन रएट आपका, बढ़ जाएगा, जिस से, तो बाकि यार्ट क्रेशन लफडेवाला हैं कि सब अगर आप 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 10 बजे वाली 10 बजे वाली किलास के 11 बजे होती दीना जिस बाकी अगर वो भी क्रेश्चन तो आपके क्रेश्चन वही सॉयल बगादर के सॉयल एफम ठीक है हाइवे रेलवे वही सब रहेंगे तो यार देखो मतलब आपकी मर्जी है आप इसमें सी पर लगाओ डी पर लगाओ क्योंकि भाई जो है वो सौसे 200 है उसके बीच में है लेकिन अगर हम कंजर्वेटिव साइस को अप्रोच करें तो आंसर जो वह सी हो जाएगा आंसर जैब वह सी हो जाएगा ठीक है कंजर को कि आप जब अगर ज्यादा मान के चलोगे तो नंबर ओफ इनिट के आएंगी कम निकल कराएंगी ठीक है कम निकल गाएंगे रैपिड वाले में क्या होत सकते हो ठीक है बागी बंगाल वाला कोई हो तो भाई बताओ या ममता दीदी ऐसे क्वेशन क्यों बाती है बता दो इन्हें बच्चों बच्चरा बहुत पूछ रहे हैं ग्रोथ ऑफ एलगा इना वाटर बॉड़ी टेंस टू इंक्रीज विद्धी लीटर्स ठीक है इस क्वेशन में अभी रुख जाईएगा इस क्वेशन को मैं करवाऊंगा बाद में ठीक है इसमें कुछ कन्फिजन था मैं से किलियर नहीं कर पाया था यह वाला बताईए बहुत नहीं होंगे एकाथ क्वेशन ही होता है जो ऐसा आता है एक्जाम में छोड़ देना ही वहतर विकल्प होता है छोड़ देना ही वहतर विकल्प होता है ऐसे सवाल को एक्जाम में छोड़ देना ही वहतर विकल्प होता है तो देखो मैंने बोला था टर्विडिटी वैसे तो भाई है क्या लेका है मानी असने चला कर दी कैसे आनसा देखो वैसे तो जो टर्विडिटी होती है उससे जादा हमें दिक्कत नहीं होती है मैंने बताया था कल पर्ण की गाउन में तो लोग यो खेतों में काम करते हैं ऐसी उन्हीं हातों से Pानी पी लेता है लेकिन क्या होता है अगर टर्विटी बहुत लंबे समय तक रही तो इनकी सरुफिस पर उनकी सर पर क्या होता है bacteria develop होने लगता है जो long term में बिमारी का reason बन सकता है ठीक है तो higher turbidity in water supplies is objectionable because consumers prefer a less turbid water even though it may be unsafe it results in incestation pipe and clocks appurtenances it encourages after growth of bacteria in distribution system तो इनकी ये जो अपनी surface होती थे तो bacteria को grow करने के लिए surface चाहिए bacteria किसे surface पर grow करता है तो ये जो turbidity होती है basically particles होता है तो इन particles पर bacteria grow करने लगता है ठीक है ना prolonged में cardiovascular थोड़ी ना cardiovascular के लिए तो बलकि अच्छा होता अगर इनकी कमी होगी अगर less hard water होगा तब cardiovascular disease होती है इस्टोन भले से हो सकता है इस्टोन की problem हो सकती है ठीक है अगला सवाल effective size to be used in rapid sand gravity filter rapid sand gravity filter effective size of particle हाँ जी कितना था तो वैसे तो 0.35 से 0.55 बट जो सबसे सही रेंज में option होगा वह आपका यह होगा 0.45 से 0.70 इसका answer क्या करेंगा आप बी करेंगे अगला सवाल इन rapid sand filter the ratio of length and diameter of little should not be अब देखो यह भी पस्छी मंगाल का सवाल है लेंग्ट अपन बी का रेशो वहाँ पर 60 से जादा नहीं होने चाहिए मैक्सिम वैल्यू ए 60 मैक्सिम वैल्यू किती थी 60 अब यहाँ पर option बनाए 10 15 20 25 और किताब में बीक का आंसर दिया है 20 तो हम 25 ना लेंगे जब साथ तक का मालू तो इसका अन्सर हम लोग क्या करेंगे ड़ी मैं इसका अंसर हम लोग क्या करेंगे ड़ी कि ठीक है देश ओफ लेंग्ट इन डायमेटर लेटरल जो है वो 60 से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो आंसर आप पहां तो आंसर आप 25 लिख लो जबकि बुक में इसका आंसर जो है वो 20 दिया हुआ है जो की गलत है तो बस थोड़ा सा इस समय इनी चीजों का ज्यादा ध्यान रखना पड़ रहा है कि इनका थोड़ा सा नाओ दा यूनिफर्मिटी कोफिशेंट आफ दे 60 वाई डी 10 फर बैस्ट फिल्टर मीडिया सेंट ठीक है बैस्ट तो इसका आंसर क्या था 5 ठीक है इसका भी आंसर गलत दी हुआ इसका भी आंसर लिखा है 2 जबकि होता क्या है 5 है ना आंसर होता क्या है 5 और आंसर दी है 2 यह भी गलत है अगला सवाल रेश आफ टोटल एरीओ औरिफिस औरिफिस मतलब वही जो जो पोर्स थे उनकी बात हो रही है तो दी फिल्टर एरिया सब्सक्राइब रैपिट सें फिल्टर तो कितना था पॉइंट थी पर सेंट था 0.000003 तो आंसर क्या वाज़ेगा पॉइंट 3 से 0.6% पॉइंट तरी से सिक्स परसेंट ठीक है यह अंसर दिया है डी जो कि अगिन गलत है थोड़ा सा यार इस नहीं है इस बुक से पढ़ते समय थोड़ा सा चीजों का ध्यान दखना है अपने ठीक है अगर दो रग दोगे ना सेंड के लिए तो आप सिक्स से बहुत दूर चले जाओगे जो सेंड हो जाएगी वह से जादा पूरली ग्रिड़ेड हो जाएगी तो सारा वाटर निकल जाएगा इंपरिटी रुकेंगी नहीं तो इंपरिटी को रोकने के लिए आपको ना बहुत गेट के लिए कोछोगा UPPSC के बाद देखते हैं पहले उसके बाद ट्राई करेंगे उसके बाद ट्राई करेंगे अगला सवाब, Slow sand filters remove bacteria as much as. Slow sand filter बहुत high efficiency, 98 to 99 परसेंट तक कह सकता है अगला सवाल इन रैपिट सेंड फिल्टर दा इफेक्टिव साइज अब दी सेंड इस अप्रोक्सिमेटली फाइब एम्म सही बात है दे रेट फिल्टरेशन इस अब दी ओडर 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 ओड़न टेंटी तो बन सिक्स्टी मीटर पर डे यह थोड़ा सा गरबल कर रखा है बैक्टिरिया रिमूबल इस अप्टू 90 परसेंट तो भहिया ए भी सही है और सी भी सही है ठीक है तो वन और त्री सही है तो इसका मतलब अल अब दीज इसको थोड़ा सा कैलक्विट कर लीजेगा रेट ओफिल्ट्रेशन इस अफ द्यूर्ड ओड़ ओं ट्रेंटी तो बन सिक्ति अब यह यूनिट बगए रही नहीं लिखी मीटर पर डे लिखा है ठीक है कि रेट ओफिल्ट्रेशन इस अफ दी ओडर अब तो बी में थोड़ा सा गरबड़ है बट ठीक है है रैपिट से 90 परसेंट बताया तो तो 90 परसेंट निभूफ करता है अगला सवाल जले आज यह इसका फिल्टर का लास्ट क्रेशन फिल्टर का लास्ट क्रेशन है इसके बाट डिसिंफेक्शन पड़ेंगे असीती हैसा पॉपूलेशन ऑफ इकार धाई से कला हजारत अब ऐस रहग लें एन एवरेज ट अफ डिमांड इतना पर है्ड पर डे वाट इस the actual number of filters required if the size of each filter is इतना assume the average filtration अब हम समझ गए मान लो आपने भाया X filter है एक filter का एरिया कितना है 955 पैतालिस यह एरिया आ गया filtration rate कितना है पैतालिस सो लीटर पर आवर अबर पर मीटर स्क्वायर तो मीटर स्कार से मीटर स्कार चला यह यह लीटर पर आवर मिल रहा है कि ठीक है ओके तो एक घंटे में इतना पानी मिल लाए अच्छा अब यहाँ पर डिवाइन कितनी है डिमांड है साट लीटर पर हैड पर डे तो एक दिन में हमें पानी चाहिए कितना होगा एक सो साट गुणा जो कितना है एकाई धाई शेकला हजाद से लाग बन लेक बन लेक वन लेक या इतना पानी हमें कितना चाहिए एक दिन में चाहिए अगर एक दिन में इतना पानी चाहिए होगा एक गंटे में कितना चाहिए होगा 24, तो right side में क्या आ गया, meter cube पर hour में आ गया, और left side में भी, sorry, liter, अब हाँ, liter पर hour में, right side में भी किसमें आ गया, liter पर hour में, और left side में भी इस meter square से cancel हो जाएगा, तो क्या आ गया, liter पर hour में, यहां से x की value निकाल दो, यही आपका answer होगा, ठीक है, तो कितना हो रहेगा, यह 160 into 1 lakh upon 24 into 45 into 45 hundred, ठीक है, चलो, क्या आ रहा है answer आपका, answer क्या आ रहा है इसका, फाइव आ रहा है, तो फाइव भी होगा, चैन परताब यही question था, वो, यही question था, ठीक है, वो जो question रहा गया था, वो यही question था, तो अब हम, बाक्सी बढ़ते है, थियोरी की तरफ, और अब हमें पढ़ना है, आगे इसमें disinfection, कि मैं परताब सादारी की जवर्दिए रहाँ, जवी हो यहीत है, जो भी आ रहा ओगा वही आपका आउसर है जो भी आ रहा ओगा वोगा आपका आassir है calculation मैने बता दिया आपको calculation मैने बता दे आंसर आप ले आऊ calculations मैंने बता दी answer आप ले आओ ठीक है बच्चे है चलो मैं पानी पी लेता हूं जो रासा disinfection disinfection आप समझ गे disinfection process of destruction or inactivation of harmful microorganism in water either way physical process or chemical process तो disinfection क्या होता है जो harmful microorganism होते हैं सुक्षम जिवाड होते हैं ठीक है उनको inactive करना उनको do-destroy कर देना क्या कहलाता है disinfection कहलाता है ठीक है physical process भी हो सकते है chemical भी हो सकते है हो सकता पानी को गरम करो वाइल करो उसमें मढ़ जाए ठीक है या फिर chemical process भी हो सकता है किलोरीनेशन कर सकते हैं ओजनाइसेशन कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं ठीक है एक दूसरा process होता है इससे मिलता जूलता जिसको बोलते है sterilization ठीक है अब इसमें क्या होता है इसमें अच्छे बुरे सारे जिवान मर जाते हैं कहने को जो कर्ड होता है दही उसमें वेक्टिरिया होता है लेकिन वेक्टिरिया अच्छा वेक्टिरिया होता है कि यह तो filter से निकल बेटा filter से 100% नहीं निकलेते ना है ठीक है फास्ट टाइम लाइव वाचिंग सार प्लीज कॉल माइन नेम साजी अच्छलों वह यह अखिलेश कमार जी यह सेम साहव एक सेम साहव आई हुए है ठीक है आपका स्वागत है तो इस टेरिलाइजिशन वेटा क्या होता है एक तो अच्छे बुरे सारे जीवालों खतम हो जाते हैं पहली बार दूसरा इसमें केवल फिजिकल प्रॉसेस होता है इसमें क्या होता है केवल फिजिकल प्रॉसेस होता है जैसे बॉइलिं जैसे बॉइलि ठीक है अब मैंतर ओव डिस इंफेक्शन दोंगे आपका फिजिकल एंड कैमिकल फिजिकल में क्या होता है बॉइलिंग कर सकते हो या फिर यूवी रेज यूज कर सकते हो अल्टा वाल ट्रेस ठीक है कैमिकल में ऑक्सिडाइजिंग एजेंट यूज कर सकते हो किलोरीन ब्रोम जी इसका एड कर रही थी कुछ समय पहले यह ना एक यंग मादरे दिख्षित एक ओल्ड मादरे दिख्षित कि इसमें क्या है इलेक्ट्रो कैटर डाइंग तो यह मैटल के आइंस के हल्प से पुराने जमाने में आपको माले बेटा कि यह जो अपने हां एक प्रथा है नद यह क्या होता था दिको जितने भी मंदिर व victory रही या ऐसी धार्मी के स्थल होते थे तो वहाँ पर पीने के पाणि नदियों का पाणी की का पाणी दों कुंड होते थे वह पानी पीनेकी इस्तिमाल होता था अब आप किसी मंदिर गए हो तो तुमने देखा होगा या आप जैसे होता है नो लोग पीपल के पेड़ के नीचे दिये वग्यारा जलाने के लिए जाते तो वहाँ पर बहुत से सिक्के ऐसी पड़े रहते हैं कभी उन सिक्कों को या उन रुप्यों को कोई हाथ नहीं लगा तामबा यानि कि सिल्वर और कॉपर जो होता है वो पानी को प्योरीफाई करता है अब अगर उस समय का राजा यहां पर वो चांदी तामबा फिक वाता तो लोग क्या करते इसकी चोरी करते लोग क्या करते उन सिक्कों को चोरी करते क्यों क्योंकि वो समझ जाते कि यह बेस और दूसरा वो उसको चोरी भी नहीं करेंगे, दूसरा क्या करेंगे, वो चोरी भी नहीं करेंगे, तो असली रीजन जो होता था, पीने के पानी में नदी हो, तलाब हो, इस तरह के जो कुंड होते थे, उनमें सिक्के फेक्ट ने, क्योंकि ये पानी साफ करते थे, दूसरा तुमने वो गांगुली सापका एट सुना होगा सोना चांदी चवन प्रास यह जो आयन्स होते हैं जब यह हमारी बॉड़ी के अंदर जाते हैं तो यह हमारी हेल्थ के लिए बहुत वैनिफिशल होते हैं इसने जब बच्चा छोटा बच्चा जब होता है तो उसको लेता है प्योरीफाई कर लेता है तो यह पूरा प्रॉसेस जो था वो प्योरीफिकेशन से जड़ो हुआ था किससे प्योरीफिकेशन से अब लोग क्या करता है कि वह रिच्वल को पकड़ लेते हैं लेकिन उसके पीछे का जो लॉजिक था उसको भूल जाते हैं जिसकी व इसी तरीके से जो गरेश शतुर्थी की प्रथा है ना उसका भी बताऊंगा तुम्हें कि नदियों में मूर्ती विसरजन क्यों होता है नदियों में मूर्ती विसरजन क्या होता है इसका भी बताऊंगा बाद में ठीक है हाँ नीचे से सिक्का फैक्ट देते हैं वो किसी काम करने होता क्या हुआ क्या बाते होने लगे तुम लोग की हाँ आज गलत करते हैं अपनी फैक्ट ने चाहिए न आप कोई फायदा नहीं है अप कोई फायदा नहीं है चलो उसका भी बता देता हूं तो पहले जो मूर्तिया बनती थी वो लाइम की बनती थी लाइम चूना और जो रिवर होती थी रिवर वाटर को हम लोग क्या करते थे तो लाइम जो था भी आप देखेंगे की जो एक्सेस लाइम के कितने सारे फाइदे होता है आपका एक तो डिस इंफेक्शन होता है क्या होता है दिस इंफेक्शन और पानी कीhoo तो ये भी जो है एक तरीके से वर्टर के प्योर Consider के लिए किसके लिए है वॉर्टर के प्यस्टूरिकूर्ट के लिए तो बहुत सारे पुराने रिच्वल्स जैंप वो नेचर से जुड़िए उनके थुरूत्झ मेगी चर में जो चीजें वो साफ होती है या उनको कंजर्व करके रखने में हेल्प मिलती है कंजर्व करने कि ultimate energy ते हैं नेचर है ना शब कुछ नेचर से हमें मिल ला है तो पहले मूरतियां और गैनिक होती ती आज केमिकल वाली नहीं है आप तो लोग क्या करते हैं प्लास्टिक में ऐसे लपेटी ओती और थी छोड़ देते साथ में फ्लास्टिक भी जारी ओ नियुश्थिती ठीक है than होती है तो लाइम जो प्लाइम केलों कान्चकर की exist इन तो इस से क्या होता है काफी ज़्या के फिरल्ट सब्सक्राइर है कि आज की में उतना ठे Ell which नहीं है को इस अब और Chicken वागन वागऑर उस से अप तरह के रंग वागयारा होते हैं ठीक है उनका ध्यान रखना चाहिए ठीक है द्यान रखनाच चलिये आगे बढ़ते हैं हम लोग तो ठीक है कि इसी तरही गइसे कoquli hyperlite crisis होता है जो कि वेक्टरिया के लिए खतरनाग होता है पिये चेश क्या तो से जाद हो या फिर तीन से कम हो या फिर तीन से कम हो इसके अलावा पहले हम लोग पढ़ते हैं माइनर मेथड्स माइनर मेथड्स में क्या है ट्रीट्मेंट भी एक्सेस लाएं मुलोग सबसे पहले यह लिखा हुआ है आधिक्के चूने के साथ 14-40 पीपिम तक मिलाओगे तो इससे भी क्या जाएका डिसिंफेक्शन हो जाएगा два बेसिकली कहने का मतलब कहा है कोई सामुहिक प्रयास जो होता है मैं वो निवू में ज् alguma यह लोता है ना बिटाओ कॉपर वो एक्षं कर गया होगा पाप कैसे धुल जाते हैं सर बेटा पाप जो धुलता है वह मन का वह वो Technique अगर आप वहां जा रहे हो इसका वैनलब आपको मालिमे देखो आपसे गलती हो गई और आपने सामने वाले saya माफी माग ली आपको एहसास हो गया कि है मैंने गलती किये है तो वो आपके उपर से उसका जो कर्म था वो मेडिया तो सेम चीज वहाँ पर है दरविदाज जी ने कहा है संत्राविदाज जी ने जय मन चूँता तो कठो रहती मैं गंगा तो मन चंगा होना ची rig ripping अव बात ही है अब आप वैसे तो जूट बोल लो सब कुछ कर रहे हो तुम कितनी वार गंगा में डुपकी लगा लो कोई पापने धुलने वाला तो पहले जो होता था लोग मन से जाते थे कि हां हमने जो गलतियां की हैं उनसे हमें हमसे कुछ गलतियां हुई हैं उनको हम छुटक करनी पड़ती थी लोग पैदल जाते थे बैल गारियों से जाते थे जैने कितना कितना पैदल चलते तो उनका तब होता था कि हमसे कुछ गलती हुई है और उसके लिए फिजिकल एफर्स लगाते थे वह लोग तो उसका इफेक्ट पड़ता था बॉड़ी और माइंड पर ठीक है तो उसका इफेक्ट पड़ता था बॉड़ी और माइंड पर आज की तरह नहीं है आज कल तो लोग उसको कम और पिकनिक बनाने जादा जाते है ठीक है तो वो नहीं तो सोचो अगर किसी से गलती हुई यह वो इतना दूर गया है एफर्ट लगा रहा है इसका वह वह Ст जबकि हमें उसका जो प्रॉपर जो मीनिंग है उसको अचीए चलो बहुत बाते हो गई ठीक है आप आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलिए, ना टीटमेंट विद ओजोन, तो ओजोन दो से तीन पीपीम हम लोग यूस करते हैं, रेजिद्वल ओजोन इस मेजर भाई और्थो टॉलोडीन टेस्ट, यह इंपोर्टेंट है, जो ओजोन बची रह जाती है, वो और्थो डोलीन टेस्ट होती है, दूसरा इट वैसे बहुत पावर्फुल तो होती है, ऑक्सिदाइजिग इसे, लेकिन किलोरीन से कम एफेक्टिव है, किलोरीन से कम एफेक्टिव है, दूसरी बात, यह लॉंगर समय के लिए, दस नाट फूचर कॉंटामिनेशन, फूचर कॉंटामिनेशन, बतलब क्या है, कि यह पावर्फुल है, बट हाइली अनिस्टेवल है, ओजोन क्या होती है, तुरंद ब्रेक कर जाती है, और पिलस नैससेंट उक्सिजन में, ठीक है, जबकि किलोरीन क्या होती है, पानी में बच्ची रह जाती है रेजिडुवल तो रेजिडुवल किलोरीन जो होती है वो क्या करती है अगर फ्यूचर में आके वहाँ पर कोई अगर वैक्टिरिया वगएरा आ भी जाएगा तो उसे यह मार देगी किलोरीन बट ओजोन यह काम नहीं कर पाती इसने ओजोनाइजेशन को हम लोग प्रेफर नहीं करते हैं ओजोनाइजेशन को प्रेफर नहीं करते हैं समझ माँ आगी बात यह में किताम में द्यावाई कि से कैंसर हो जाता है और भी आव नहीं है ठीक है डैजिडुवल ओक्सीजन की ओजोन कि C काम कि नहीं होती टीटैमेंट विद फिलॉरीन और भॉमींट तो इसका काम भी टिलॉरीनेशन जैसे होता है इनकी पिल्स आते हैं गोलिया आती है ठीक है उसके नहीं कर सकतो तुछ देन टीटमेंट विद के मेन फोर इसको बोलते हैं लाल दवाई लाल रंग से बना देते हैं इसको यह सब तुमने पुटाश्यूम पर मेगनेट देखा है सबने 11 टेल्थ में जब हम लोग केमिस्ट्री की लैब में क्या करते थे क्या करते थे एक्सपेरिमेंट करते थे ठीक है अब देखे पुटाश्यूम पर मेंगनेट सबसे पहले तो इसको लाल दवाई भी बोलते हैं इसका कलर दूत्रा केमनोफर इस मिक्स्ट विद वार्टर इन बकेट एंड एडिट टुबल गाउं वगारा में जनरली सो कुए में यूज करते हैं इसका पिंक किस कलर होता है पिंक कलर फॉर्म्स विकाउस फिक पिंक कलर डिसेपियर इस इंप्लाइड एट ओर जाता है तुरंट तो और गैनिक मैटर है इ तो कि जितना भी केमेन ओफर हम डाल रहे हैं वह और गैनिक कंपाउंड को ऑक्सिडाइज करने में खतम हो जा रहा है जिससे सा कलर डिसेपियर हो रहा है ता मिला तरही कि ठीक है कि मांच्जस कृति नहीं आयूझ है पॉस्काइज के दिलिवें तो फॉस और फॉसस्एट लिए नियूद फॉसदें फॉस्टेृट और यो ता पर मैंग निOUTता यही सबसे आपका important है सबसे important जो आपका यही है अब देखे chlorination में क्या होता है जो chlorine है वो पानी के साथ reaction करके बनाती है hypochlorous acid और plus hydrochloric acid लेकिन इसके लिए याद रखेगा बहुत important है कि जो पानी की pH है वो 5 से जादा होनी चाहिए solution मतलब less acidic बहुत जदा acidic solution नहीं होना चाहिए ठीक है फिर क्या होता है यह जो हो CL है यह अनिस्टेबल होता है और अगर pH आट से ज़्यादा हो गई तो यह तूट जाता है H पिलस में और OCL माइनस में ठीक है hypochlorous acid अब इसमें जो सबसे खतरनाक species है bacteria के लिए वो यह H O C L E है तो हम चाहेंगे कि जादा से जाधा H O C L बन कर रहे जादा से जाधा H O C L बन कर रहे तो पिएच कितनी होनी चाहिए 5 to 7 के बीच में 5 to 7 के बीच में तो अगर pH 5 से 7 के बीच में है तो उसमें H O C L exist करेगा अगर pH 5 से कम हो गई तो kylorine की form में रहेगा और साथ से जाधा हो गई तो ये फिर break करना लगेगा धीरे धीरे ठीक है धीरे धीरे pH 8 से जाधा होगी तो ये break कर जाता है नगा less than 7 है ठीक है तो ये इस form में रहेगा और साथ से 8 के बीच में transition होता रहेगा 7-8 के बीच में क्या रहेगा transition होता रहेगा clear है तो इसलिए HOCl के effective होने के लिए आपके जो pH की जो range है वो 5-7 के बीच में हो अच्छा ये जो chlorine होती है ये जो HCl होता है और ये जो OCl minus iron होता है इन तीनों को combine तोर पे हम लोग free chlorine बोलता है free chlorine का मतलब यही होता है क्योंकि ये तीनों एक तरीके से chlorine की फॉर्म है जो वेक्टिरिया को खतम करने के काम आती है ठीक है clear हो गया जी और ये किलोरीन हमें मिलती कहां से तो bleaching powder से या और दूसरे compound होता है तो HOCl is most destructive it is 80% more effective than OCl minus ठीक है अब वेकर पार्णी के अंदर ammonia है तो ammonia से हो CL react करके बनाता है NH2Cl NCl3 और NH2Cl इनको बोलता है क्लोरा माइन्स क्लोरा माइन्स तो जो क्लोरा माइन्स होता है तो जो क्लोरा माइन्स होता है they are less effective than free chlorine less effective than free chlorine 25 times यह बाद समझ में आगे है आपको तो क्लोरीनेशन में क्या होगा क्लोरीन वाटर से मिलकर हाईपो क्लोरस एसिद बनाती है pH 5 से जादा होनी चाहिए pH अगर 8 से जादा होती तो 100% टूट जाता है pH 5 से कम होती तो दुबारा दर कवर्नबर्ट होने लगता है तो maximum efficiency के लिए pH 5 से साथ होनी चाहिए ठीक है क्लोरीन हाइपो क्लोरस एसिद और OCL माइनस का हम लोग फिरी क्लोरीन बोलता है अच्छों सबस्दा डेस्ट्रीक्टिव होता है 80% जादा इफेक्टिव होता है OCL माइनस से पानी के अंदर अकर अमोनिया है अमोनिया कैसे होगी अगर कुछ और्गैनिक सबस्टेंस है तो उनके डिकम्पोजिशन से अमोनिया बन रही होगी अमोनिया इस हो सियल से एक्शन करेगा अलग अलग पीयेह पर बनेगा आपके पास कि न मैंस तो से ल एनच दू फियाल टू एन चियल तरी अथि थ्री कर गा क्या क्या वननेगा एन इस टू सियल एक-एक- येज़िशन बीप्लेस होता जाएगा और अमोनिय आती जाएगी थिक है है अमोनिय आती झाएगी तो एक शोड़ोर cleaner ऊबीटौ ह ल 가지고 चाहिए गी और फिलो रूप रटो चाहिए तीओ किलोरा मायन जो होता है वो इस्टेबल तो जादा होते हैं पानी के अंदर इनकी stability जादा होती है but they are less effective than chlorine कोई दिक्कत है हां तक ठीक है और जो residual chlorine होती है बची हुई chlorine क्यों जो भी हम लोग chlorine डालेंगे पानी के अंदर ठीक है वो chlorine क्या होगी काफी chlorine वेक्ट्रे को खतम करने में oxidize करने में adjust हो जाएगी जो तो बच्ची रह जाएगी उसको हम लोग चेक करते हैं DPD test से DPD DPD का पूरा नाम होता है डाई इथाईल डाई इथाईल वैसे पूरा नाम कोई पूछे का नहीं लेकिन तुम मुझसे पूछने लगते हैं इसलों में बता रहा हूं पैरा फिनाइलीन पैरा फिनाइलीन डाई एमीन डाई अमिन ठीक है DPD test के थो रहो रेजिट्रोल किलोरीन को हम लोग क्या करते हैं मेजर करते हैं अब किलोरिनेशन के बहुत सरे टाइप होते हैं आगे बढ़ते हैं है फार्म्ष इन्विश किलोरिन इडिट पहला होता है एस फिडी पिलोरिन लिक्विडिया गैसेश फ्रम में हाइपोकलोराइट्स ब्लिचिंग पाउडर की फॉर्म में किलोरा माइम्स अमोनिय और का 1-3D के इस ट्रेबल प्रोडक्ट्स होते हैं और किलोरीन कशीए लट कि और हम लोग किलोरीन को Üz कर सकते हैं अब देखी का 1-2D क्लोरीन को करते हैं तो HIV ते से 30 एमजी पर के बीच में होती है इसकी जो डोज होगी वह 0.5 mg पर लिटर होती है डोज कितनी है आपके 0.5 mg पर लिटर ची कहाँ? फिर होता है pre-clorination यह आपको बता दिया आप pre-clorination कब करते थे जब highly polluted और highly polluted water होता था था तब तो chlorine is added before filtration और राधर before sedimentation and coagulation starting में मिला देते हैं तो pre-clorination इसमें जो dose होती है वो 0.1 से 0.5 mg पर लिटर कितना 0.1 से तो इसमें होता क्या है actual में कि जो dose होती है वो 5 से 10 mg पर लिटर होती है कितनी होती है 5 to 10 mg पर लिटर होती है और यह जो 0.12.5 mg पर लिटर है बेसिकली रेजिडूल है यह बेसिकली क्या है रेजिडूल है इसलिए कि डिफ्रेंस क्या है सब में अरे डिफ्रेंस क्यों है वह यह कि यह सबसे पहले तो समझो इस सब का मतलब पहले आपको बताया जा चुका है प्री किलोरी नेशन मतलब सबसे पहले अधिक है तो इस साड़े प्रोशीजर से पहले यूज करते हैं हम लोग टिक है अ कि तो पुड़ी कि लिन पोस्ट होता है जो हम लोग क्या करता है इसको इस आरफयर फाइनल से लृचामिन इसके बाद करता है फिल्ट्रेशन के बाद में करता है प्लेन क्लोरी नेशन का मतलब होता है केवल क्लोरी नेशन हो रहा है और कोई प्रोसेस नहीं है प्लेन क्लोरी नेशन का मतलब है ओनली क्लोरी नेशन जैसे होता है ना कई बार जातो ग्राउंड वाटर है या फिर क्या होता है या फिर क्या होता है या फिर क्या होता है जैसे कोई साफ जील है बिल्कुल एक बिल्कुल साफ ले के आपको लग रहा पानी बिल्कुल साफ है लेकिन फिर भी रिस्क नहीं ले सकते तो उसका केवल हम लोग क्या कर लेते हैं क किलोरीनेशन कर लेते हैं तो जहां पर किसी भी तरहां के अदर ट्रीटमेंट की रिक्वार्मेंट नहीं है तब भी सेफटी का ध्यान दखते हुए उसका डिस इन्फेक्शन कर देंगे तब हम उसे बोलते हैं plane chlorination plane chlorination ठीक है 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 हो गया है ओके डोस इतनी होगे pre-clorination क्या होता है जब पानी जिस water को हमें treat करना है जिसका sedimentation कराना है जिसका filtration कराना है अगर वो highly polluted है पहले से बहुत ज़्यादा pollution है और उसमें बहुत ज़्यादा turbidity है तो क्या होगा यह आगे जाकर प्रॉब्ल और इसमें algae भी हो सकती है उसमें algae भी हो सकती है तो यह क्या करता है आगे sedimentation filtration सब पर बहुत ज़्यादा लोड पड़ेगा तो उसको खतम करने के लिए पहले से ही उसका klorination कर देते हैं तो इसको बोलते हैं हम लोग pre-klorination pre-klorination में बहुत high dose में klorine मिलाते हैं 5 से 10 mg पर लिटर 5 तो 10 यह इसमें मिलाते हैं ताकि filter तक जाते जाते भी उसमें 0.1 से 0.5 mg पर लीटर तक रेजिद्वल क्लोरीन रह जाए रह जाए ठीक है वह यह ठीक है नेक्स्ट आपका पोस्ट क्लोरीनेशन पोस्ट क्लोरीनेशन क्या होगा तो देखो जिसके पास अपने आपको लग रहा है थोड़ा सा मिसमेच है वहाँ पर अपना ओवलीक करके लिकलो और बाद में देखलो कौन ज्यादा reliable है कौन ज्यादा authentic है मैंने भी तो वही क्या ना अभी देखो मैंने क्या क्या जैसी मैंने value देखी मेरा दिमाग हो गया या यह तो नहीं है इसमें तो ज्यादा होता है तो मैंने चेक के चेक करने पर मालूम चलिए कि यह basically क्या लिख हुआ है समझ रहे हैं इस नहीं कि पोस्ट किलूरी निश्ट तो drought.1 2.2 mg per लीतर और इसका जो अब देखो contact contact प्रका बीस मिनट के लिए कम से कम 20 मिनट के लिए तो 001 से 002 म से पर लीटर इसकी कि रहेगी डो रहेगी अब यह दोस भी आ तके हैं कि यह सब इस तरह की डोस होती है कि यह बिसीकली रेजडुवल वेल्यू यह क्या यह भी अगेन आपकी रेजडुवल वैल्यू है यहां जो यह 0.1 से 0.2 है यह रेजडुवल है इतनी बच जानी चाहिए भाला इसमें किलोरीन इस तरीके से मिलात किलोरेन दिमान कालकूलेट करने के बाद में इतनी धक्रनु ये मिलाते हैं कि पॉइंट वन से पॉईंटो एमजी व्ली पर लीटर क्लोरीन बचनी चाहिए त JESNY क Monet मतलब पानी कें अंदर काल इन इतने समय तक रहे इतने समय तक रहे रहनी चाहिए ठीक है यूच करने से पहले पानी को यह नहीं कि पानी में किलोरीन मिलाया और बस यूज करना नहीं पानी में किलोरीन मिला के उस पानी को बीस-पच्चिस मिनट के लिए छोड़ देना चाहिए 20-25 के लिए क्या चाहिए इस चौर अंचाए के लियर बींद यह को समय सिर्टिट्मेंट करने से पहले भी और टीट्मेंट करने के बाद भी treatment करने से पहले भी किलोरीनी मिलाई और treatment करने के बाद भी किलोरीनी तो यह हो गया आपका double किलोरीनी शन क्या double फिर भया एक होता है आपका break point किलोरीनी शन भंजग बिंदू किलोरीनी करोन क्या बोलते हैं इसको का घुराफ समझेगा खतरनाक सागराफ है था noble a sharp a देखीए गए क्लोस्ट क्षिन Alma теперь ये दो जी से साफ से देगे कि आपकी जो गोरिन हो पॉईंट मसे पॉईंट यौन से पॉईंट टू ये गॉफ टेम्व होता है हुआ ठीक है, सुपर कि्लॉरीनेशन अलग होता है, सुपर किलॉरी नेशन अलग होता है, वो बाद में बताएंगे, हुआ'D Кол су पर बार पहले हाँ देखाओ इस ग्राफ यह ग्राफ है क्या इस ग्राफ यैक्सिस पर हमने किलोरीन रेजिडिटेव बची हुई किलोरीन दिये और इधर जो है वो एड़िड किलोरीन दिये माला कितना किलोरीन मिला रहे हैं वो X-axis पर है और Y-axis पर है बच्ची हुई किलोरीन अब स्टार्टिंग में हम जो भी किलोरीन मिलाएंगे starting में हम जो भी किलोरीन मिलाएंगे वो वैक्टिरिया को खतम करने में यूज होती जाएगी तो starting में आपको residual किलोरीन दिखाई नहीं देगी क्योंकि जो भी तुम किलोरीन मिला रहे हो वो क्या हो जा रहा है वैक्टिरिया से खतम होती जा रही है जब इस पॉइंट के बाद में जब सारा वैक्टिरिया खतम हो गया अब तुम जितनी भी किलोरीन मिलाओगे वो आपकी एजे रेजिडुवल मिलने लगेगी तो इस केस में रेजिडुवल किलोरीन बरावर किलोरीन एडिट तो य बरावर एक्स आपको मिलेगा तो ग्राफ क्या बनेगा लाइं क्या मिलेगा आपको लाइं 45 डिगरी के एंगल पर आप कह सकते हो तो आप क्योंकि आपका वो खतम हो गया है वैक्टिरिया तो जो भी मिला रहे वो सीधे सीधे क्या होती जारी है जैसे अगर अमोनिया है तो किलोरा माइन बन गई हाइपो किलोरास एसिड बन गया के वल सी एल्टू की फॉर्म में इसकी फॉर्म सा अलग हो सकते हैं बट यह पानी के अंदर अभी भी एपलेबल है एक तैम आता है उस तैम के बाद में फिर क्या करती है यह जो भी और गांट कंपांठे और यह नी कंपांट्स ऑंगे अब यह उनको डी कंपोस करने लगती है अर्वशी डाईूवल का मतलब बच्ची हुई यरईूवल का मतलब वहती है बच्ची हुईलोरी हाँ बच्ची वी किलोरीन ठीक है बहुत बताओ यार आप आप मालो आर्मी में हो आप कहां पर हो भाई सब आर्मी में हो ठीक है नाम तो तुमारा खेर नहीं है वैसा आप आर्मी में हो और आपके पास क्या है 100 बुलेट से आपके पास क्या 100 बुलेट से और मालो सामने से जो हैं वो आपके जो एनिमी सोल्जर से वो आ रहे हैं और आप उन्हें क्या कर रहे हो मारते जा रहे हो तो स्टार्टिंग में क्या रहा है आपके पास जितनी भी सप्लाई आ रही है उतनी सप्लाई आपकी क्या होते है तुरं तो बच्ची रह जाएंगे फिर क्या होगा पता चला आप फिर ही हुए थे तो आपके पास सप्लाई तो पीछे से डारेक्ली आही रही थी कि भाई ठीक है लड़ाई पर गए हुए हो तुम लोग है यह क्लूरीन क्या बेसिकली सोल्जर सी तो है ठीक है क्लूरीन मॉलेकुल् को अगर हम्मने क्कलूरीन का। तो जितनी बुलेट्स आती जा रही यह उतने हैं जो एदीमी स्टेर वहां की पास क्या होतार है खतम होते जार मारू हमने क्या किया ह gelatin च्हांदенноई switched on हो अब जो भी किलोरीन आ रही है वो बच्ची कि रहा जारे है वो फाहिद नहीं हो रहा है तो यह बच्छ गई बच्ची को क्या बोल दी हमने डीजिड ओल बोल दिय Terrace बच्यों को क्या बोल दिया हमने रेज़िवल बोल दिया ठीक है अब जो भी किलोरीन थी वो क्योंकि यूज नहीं हो रही तो वो क्या होता जा रहा है उसका माउंट स्टॉक मेंबर तजा रहा है mem 1 तो सरकार की तरफ से तो मैं गोलियां तो मिल रही है वाट सरकार की तरफ से गोलिया तो मिलfly यह है वैत दुसी तुस्मन नहीं थो तर दुसित बैटा तर दुसमन नहीं है सरकार्फ यह तो से दूसर एंडब करता जा पता चले एक दिन दुस्मन ने प्लान किया चलो बहुत दिन ओगे खुरा पात नहीं कि थोड़ी सी फैरीग की जाए अब तुम्हें मिला मुखन लो भीस दिशो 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 तो क्या होगा अगेन तुम्हारा स्टॉक क्या होगा खतम होनी लेगा तुमने सा सा सिंपल सा फंड अपन राया थिक है तो वो रहा यहां पर हो रहा है स्टार्टिंग मी यह क्या थाल्ग किलोरीन के सप्लाई इस सक्लाइब बच्पा बरता जारा बरता जारा आप इसके बाद नई टाइप के दुस्मान आई वह क्या थे आप के पास प्रॉसेस में इसकी क्वांटिटि क्या होने लगेगी कम होने लगेगी फिर एक मिनिम्मम वैल्यू पर आईगी और अभी फिर से एड करोगे तो फिर से बढ़ने लगेगे तो यह वाला जो पॉइंट होता है यह आपका क्या होता है ब्रेक पॉइंट होता है यह क्या होता है तो ब्रेक पॉइंट क्लोरीनिशन क्या होता है जब किलोरीन आप इतना ज्यादा प्रोवाइड कर रहे हो कि वैक्टिरिय या भी खतम होता जारा है और आपका जो और गनीक अम्पांड में? तेक है वो भी खतम होते आ रहे हैं जोन वाइस का बतातो दिया जोन वन जोन टू जोन तरी जोन वन में क्या हो रहा है आपका जीरो रैजिडुवल क्लोरीन क्यों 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 होते हैं जोन वन हो गया जोन के और हैं वेक्टिरिया तो खतम हो गया तो वो किलोरीन पाणी में प्रिजएंट अमोनिया जो दूसरे compound से उनके साथ क्या हो रही है कमगाइन हो जा रही है तो यहां पर आपके पास फिरी क्लोरीन है और किम्बाइब क्लूरी नि फिट्रास में एक तक रभर एनम हो गए तक आप बेक्टीरिया तो पहली खतम हो गया अब यहाँ पर क्या हो रहा है आपका जो और गे निक कंपाउंन जिसका लिख फिए आए न जो खतरनाक ऑफिस वाले होते शुट्वाल होते ठीक है तो यह हो जाता है अब इसके बाद में यह फोर्थ जोन जो आजएगा इसमें फिर से आपका वहीं बढ़ने लगेगा अब ना वैक्टिरिया बचा ना और गैनिक बच्चे अब तो पानी बिल्कुल साफ है तो टो में ब्लाते रहों बस पानी का टेस्ट करवा होता जाएगा और्स कि न युगा ठीक है पानी का टेस्ट करवा घ़ एक कि सिनल है आग़े वात समझ मैं गया आई जो आई समय में के नाई भी आ जल्दी बताओ clear है now chlorine residue is tested by DPD test chlorine is added beyond breakpoint to ensure a residual of 0.2 say 0.3 mg per liter as philic chlorine the difference of applied chlorine and residual chlorine beyond breakpoint is called chlorine demand of water chlorine demand of water ठीक है सब कुछ खत होने के बाद नहीं इतनी किलोरीन हमें क्या है बचनी चाहिए अब इसमें एक होता है सुपर किलोरीनीशन सुपर किलोरीनीशन कब करते हैं जब महामारियां फैलती है पानी के थुरू होने वाली महामारियां यह वाली नहीं कोरोना वाली यह और edorfect हैं तरह गया इस तरह का जो महमारियां होती है तो वो ज्यादाथ पानी के थुरू होती है तो पानी में बहुत विदंटो उच्छे कर देते हैं किलोरीन मिला देते तो एकसे किलोरीन पांस से 15 mg पास से 15 mg पर लिटर तक मिलाते हैं ठीक है लेकिन फिर क्या होता है इतनी ज्यादा दोज हमने मिला तो दी फिर इसमें से काफी किलोरीन बची रह जाती है तो पानी पीने लायक नहीं रहता तो जब किलोरीन बहुत जादा बच जाती है तो हमें किलोरीटिंग ये जन्ट यूज करने पड़ते हैं इनमें से कुछ होता है सोडियम थायोसलपेट जिसे हम लोग हाइपो भी बोलते हैं हाइपो स्लूशन एने टो एस्टु ओ थरी एक्टिवीटेट कारवन गार्वन सल्फर डायोकसाइड ये सारे के सारे कहा है डी किलोरीने थेंट हैं थी वरस्टन आ गई ठीक है टैस्टिंग ऊफ ख्लोरीन रेजिदियों यह इंपाटेंड होता है और फोलीदीन टैस्ट takiej कर सकते हो इसको ओजन विकर भी करता है और अधीक्र test Lost yüzden त्ट है फ्यक्ता है को के आगी बात समझ में ठीक है इसके बाद आपका सॉफ निन का कर लेते हैं क्या कर लेते हैं क्वेंशन कर लेते हैं क्वेश्चंज कर दो मैं जड़ा पानी पी लेता हूँ तब तर आप लोग केशन करो हां जी अभिशेग बर्मा जी दिखने आपके कमेंट्स घवराईये मत कमेंट्स दिखने आपके तो क्लोरीन डिमांड ओवाटर इस इकल तो वाट एपलाईड क्लोरीन रेजिटल को इन समफ अपलाईड डिफरेंस ऑफ एपलाईड इन एजड़ क्यों एपलाईड की आपने दस एमजी पर लीटर और बज़ गई दो एमजी इसका वाला खर्च कितनी वी आट एमजी जो खर विद सब्जेक्ट बता दीजिए सब्जेक्ट बेटा यह है कि जनली सेवन टू टैन आपका जो न्यू सब्जेक्ट चल ला है त्योरी वाइस वो चल ला है जिसमें हम लोग इस समय एन्वार्मेंट पढ़ रहे हैं और सॉइल खतम कर साथ से दस ठीक है उसके बाद ग्यार दिन में स्टार्ट हो जाएगा ठीक है में भी कल से तो अभी फिलाल यह दो सेशन केबल चल रहे हैं जब यह एन्वार्मेंट हो जाएगा फिर कुछ और भी करेंगे है यह तो सर को भी नहीं पता होगा है यह भी हो सकता है थेक्षिक ए अनसर्टिनिटी रहती है थोड़ी मात होना वीचे जिंदिगी में अगला नेक्स्ट फ्रेस्टन है अग अग डिसिंफेक्टेंट रिजिरिटी कभी अच्छी नहीं होती हमें फ्लेक्सिवल होना चाहिए है चीजों को ठीक से करने के लिए अगुड दिसिन्फेक्टेंट इसुद भी पर्सिस्टेंट इनफ तो प्रिवेंट री ग्रोथ अफ ऑर्गेनिस्म इन दिस्टिविशन सिस्टम ठीक है तो भाईया यह बास सही है रेजिडूल क्लोरी इसलिए छोड़ते हैं बैल विलो होना चाहिए अब लिखाए तो दूसरा गलत है तीसरा के रहा सुड़ है वास्ट रेट ऑफ किल ओफ माइक्र यह बास सही है तो आंसर वन इंटिरी होगा वैसे भी टू गलत है तो जिन जिन में टू आ रहा था उनको लपेट देते तब भी आंसर में सी मिल जात अधिव विश्व कर्मा कहा रहे हैं जिते इंसर है क्या आप भाई कौन लग रहा है आपको आप बताओ कौन लग रहा है आपको यह क्वेश्चन बाद में करें है हाडनेस का क्वेश्चन है हाला कि भी सॉफनिंग बताया नहीं है बढ़ इस क्वेश्चन को चलो हाथ वाथ करवा देते हैं दफlike कार्वनी कोके आफ्र वाटर सॉफनिंग वाई दी लाइम सोड़ा प्रोसेस होता है सुडियम हाईडिक्ञिकॉड क attention मिला देता है वा Además öst ठीक है तो लिए न अगर पानी में भी वाडर सॉफनिंग करते हैं तो जो calcium के compounds होते हैं वो precipitate हो जाते हैं क्या कर जाते हैं precipitate तो कई बार यह precipitation होता है यह pipeline में होने लगता है और वहाँ पर यह calcium carbonate वगएरा क्या हो जाता है जम जाता है तो हमें क्या करना पड़ता है? री-carbonation करना पड़ता है री-carbonation में क्या होगा? यह जो precipitates होता है वो पानी में फिर से घुल जाते हैं मतलब यह water softening का reverse process है ठीक है यह पानी में hardness बढ़ाने का process है ताकि pipe बगएरा में जो जम हुआ जो यह calcium carbonate था वो सब निकल जाए जो hardness जम गई थी pipe में वो पानी में घुल कर निकल जाए ठीक है यह होता है अगला सवाल दी percentage of chlorine in fresh bleaching powder is about ठीक है तो bleaching powder में 30-35% जो होती है वो लगव लगव आपकी chlorine होती है अगला question the amount of residual chlorine left in public water supply for safety against pathogenic bacteria is ठीक है 0.01 से 0.05, 0.05 से 0.5, 0.5 से 1.0 क्या answer होगा भी है इसका तो तो रेजिरो क्लोरीन हमारे पास लगवलो 0.5 mg पर लीटर होती थी तो 0.05, 0.05 से 0.5, 0.05 से 0.5, ठीक है तो जो अपर लीमिट है उससे ही सवाल पकड़ा जाएगा वो है यह 0.5 0.5 PPM तक रहनी चाहिए, answer जो ओगा वो B होगा इसका ठीक है, answer जो ओगा वो B होगा आए झाए देखो जो प्री किलोरीनीशन में था वो था 0.1 से 0.5 जो पोस्ट क्लोरीनीशन था वो था 0.1 से 0.2 और जो प्लोर्ड जो प्लेन था उसमें था 0.5 तो यह वाला जो option है वही आपका जो best है क्योंकि यह 0.5 से 1.0 बहुत जादा हो जा रहा है 0.01 से 0.05 बहुत कम है ठीक है 1 से 5 तो हट से जादा है answer आपका इसका B ही है कितने वज़े तक है आज खिलास मत पूछो कितने वज़े तक है अभी चलती रहेगे 11 वज़े तक मालनो कम से कम 11 वज़े तक आपकी खिलास रहने वाली है अभी तो question करेंगे ना आज उसको निप्टाएंगे दिसिंफेक्शन के बाद में थोड़ा सा आपको छोटे मोड़े टॉपिक है जैसे वाटर सॉफनिंग डी फिलोरिडेशन वह सब बस उसके बाद खतम फिर आपका ये वाटर टीटमेंट वाला खतम हो जाएगा कल से हम लोग सीवेज स्टार्ट कर देंगे सीवेज टीटमे ठीक है महा मारी के टाइमपर अगला स्वाल डिसल्ट ऑक्सिजन इस मेजर्ट राय ताइट इंथ वाटर और सेमपल विट्क या बता था हाइपो थाइपो सलीशन एण डीटमेंट अगला सवाल अन मैथद अव डिसनफेक्षिन ओव ढिंकिंग वाटर दिनकिंग के का method कौन सा है कौन सा है treatment with excess lime treatment with ozone electro catadine process all of the above ठीक है तो आंसर क्या रहा है का आपका all of the above अगला सवाल ortho tolerant test is used to determine determination of dissolved oxygen बी ओडी रेजिड्वल क्लूरीन डोस अफ को एक रिन ठीक है क्या इसका अंसर होगा ने अभी निवाय हो में जिस अभी चल रहा है वहां पर ठीक है चल रहा है थोड़ा सा और बाकी रह गया है तो रेजिड्वल क्लूरीन और आपका ओजोन दोनों के लिए था तो आंसर क्या हो जाएगा आपका बी आंसर क्या होगा इसका बी अगला सवाल दा एफिशेंसी ओब डिस इंफेक्शन भाई क्लूरीन इन वाटर टीटमेंट इंक्रीज भाई वाटर टीटमेंट इंक्रीज भाई डिक्रीज इन टाइम आफ कॉंटेक्ट गलत टाइम आफ कॉंटेक्ट जाधा होना चाहिए डिक्रीज इन टेंपरेचर वाटर गलत क्यों टेंपरेचर कम होने पर कैमिकल रेक्शन स्लो हो जाती है increase in temperature of water yes क्योंकि high temperature पर chemical reactions जल्दी होती हाला कि एक खत्रा इसमें होता है कि किलोरीन अगर gases form में है तो ओड़ी जाएगी लेकिन gases form में नहीं होती है वो hypochlorous acid की form में होती है पिदी किलोरीनेशन तो हमेशा करना जरूरी नहीं होता इसने D वैसे भी आंसर नहीं होगा हाला कि किताब में ऐसे डी दी यह जो कि गलत है अगला सबाल कि इस इंफेक्शन और बॉर्टर रिजल्ट्स इंडिस इंफेक्शन और बॉर्टर रिजल्ट्स इंऔर कि कocyf कि अगला सबवाल यह सवाल आप कीजिए यह सवाल आप कीजिए क्या अंसर होगा इसका कुछ बोलने सी कुछ बोलने डी सावाश मैंने आपको बताया ता कि ओजोन भी क्या होती है किलोरीन से खराब होती है और जो किलोरा माइन्स होता है है इनकी भीberg ocl से कम होती है कैज़ी य्चोशे ल सबसे ज्यादा इफेक्टिव होता है समझ कके और एक ऑप्छन में Ik gold centuries है बटट किलोरीन से लेस आंसर क्या होगा इसका भी ओग तीक है अंसर क्या होगा योगा किलोरा माइंस जो होता है वो फिरी किलोरीन से 1 by 25 जो है, इनके efficiency होती है, 25 गुना कम efficient होते हैं, और ozone तो कम होती ही है, ठीक है, एक ही option है, इसने hocl, then monocloramine, then trichloramine, then आपका ozone, हाला कि किताब में answer जो है, वो ए दिया है, जो की गलत है, ठीक है, जो की गलत है, इसमें ncl3 सबसे ज़्यादा नहीं दिया, ncl3 ब होता है, hocl होता है, then आपका monocloramine, then ncl3, then ozone, ठीक है, ozone और chloramine, दोनर की free chlorine से कम efficiency होती है, कम होती है efficiency, ठीक है, अगला सवाल, lake water contains phosphate ions, which species would be formed, if pharic ions in forms of ferric chloride are added in lake water, और यह simple सी बात है, आपके पास phosphate ion था, PO4 3-, और आपने क्या add किया, FeCl3, तो iron plus 3 में, यह 3- से combine होगा, तो क्या बन जाएगा, Fe, 3, PO4, और साथ में क्लोरान, फिरियो जाएगे, तो यह की compound of ferric phosphate यही बनेगा, ferric phosphate, ठीक है, अगला सवाल, डिस infection of drinking water is carried out to remove, अगेन वही बैक्टिरिया, अगला, in chlorination due to rise in temperature of water, death rate of bacteria क्या करेगा, बढ़ेगा, घटेगा, not affected, यह बढ़ेगा, अगला सवाल, डिस infection of water results in removal of turbidity, hardness, killing pathogen, same type of question, repeated, रिज़िवल क्लोरीन in water is determined by, यह बताईए भया, रिज़िवल क्लोरीन को किस से मेजर करते हैं, तो आपको बता था, स्टार्च आयोडाइट भी होता है, और और तो टॉलिवी टेस्ट भी होता है, और डीपीडी भी होता है, ठीक है, तो बोथ, दोनो होता है, क्या होता है, दोनो टेस्ट होता है, दोनो, और तो टोलिवी टीपीडी, क्लोरीन, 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 क बोथ दोनों को यूज़ करता है तो फिरी क्लोरीन एज लिक्विड क्लोरीन गैस, हाइपोखलोराइट या ब्लीचिंग पावडर, क्लोरीन टैबलेट, क्लोरा माइस, क्लोरीन डायोकसाइड, यह सब आपको बताएते है, यह सब यूज़ करते हैं, आम लोग ठीक है नौ डिस इंफेक्शन अव वाटर हेल्पस इन ठीक है रिमूविंग टर्विडिटी रिमूविंग हार्डनेस किलिंग पैथोजनिक वेक्टिरिया गंप्लीट स्टेरिलाइजेशन हां जी तो हार्डनेस रिमूव होती है क्या किलोरीन से नहीं तो ये गया ठीक है और सबसे इंपोर्टेंट क्या था किलिंग पैथोजनिक वेक्टिरिया वह यहाँ पर ही नहीं तो यह भी गया आंसर क्या होगा भी अंसर क्या होगा भी ठीक है कि मुईत करेंगे दिन में भी कुछ डॉंट वरी अभी तो टाइम भी तो नहीं बिल्दा ना बालग हमारा जो रात में होता है फिर उसको दिन में रखा जाये करें वहीं होता है दिन में बड़ी अंसर्टिनिटी होती है कभी भी कहीं भी जाना पड़ जाता है कुछ भी हो जाता है चलो मैं ऐसा करता हूं कि यह वाला जो रात वाला सेशन है या तो ग्यारा वजे वाला फिर इसको दिन में रखना पड़ेगा, question practice का, नॉर्मल, standard process of applying chlorine to water is, गलत जवाब, नॉर्मल, standard तरीका जो होता है, वो होता है, आपका post-chlorination भाई साब, post-chlorination सबसे किसी भी treatment plant में, सबसे ज़्यादा जो किया जाता है, वो post-chlorination होता है, plain chlorination बहुत limited cases में होता है, वो normal, standard process नहीं है, plain chlorination क्या होता है, जहाँ पर काप कोई treatment ना दे, तब, अब आप एक civil engineering फिर करने के ज़रत क्या रहे गए, अगर plain chlorination ही करना होगा तो, चले रात में भी रहेगा, दिन में भी करेंगे, don't worry, दोन जगे हो जाएगा, don't worry, चिंता मत करें, जो चैसा चल ला है, वैसा भी चलता रहेगा, दिन में भी रख लेंगे, अगला सवाल, अगला सब्सक्राइब, कि अब किलोरीन की डोस्त कि तनी है पॉंट फाइव पीपी अमेनी टे जीडो पैट फाइव एम जी पर लीटर तो जीरो पैट पाइब से multiply क्या तो यह mg बन गया 1000 से multiply क्या तो ग्राम आ गया और फिर इसको 1000 से divide कर दिया तो यह क्या गया किलो ग्राम आ गया ठीक है फॉर्ट इस परपर दा requirement of 25 percent bleaching powder पर डे बूड़ भी तो इसमें 25 परसेंट का मतलब क्या है कि इसमें जो chlorine है केवल कितनी है 25 percent है तो बिलीचिंग पावडर कितना चाहिए होगा चारगूना चाहिए वील चिंग पावडर कितना कि ही होगा चारगूना चाहिए होगा तो इसे अहीं कर देन 2 ओद पे आपका अंसरा जायेगा किया क slippers ihr manloo इस इकल्स टू आप कर लिए ना बिलीचिंग पाउडर चाहिए एक्स तो एक्स का 25 परसेंट या आप ऐसे कर लो तो आंसर आगया होगा 30 केज़ी समझ गए 15,000 क्यूबिक मीटर पानी है जिसको टीट करना है किलोरीन की डोज है पॉइंट फाइब यह पॉइंट फाइब एमजी पर लीटर इसके लिए हमें कितना बिलीचिंग पाउडर चाहिए होगा तो यह पानी आगया लीटर में 15,000 ग कर दिया ग्राम फर्दर फाउजन से डिवाइड को में किलोग्राम केक क्या है अब आप में कितना हो 스क्य यह सकते हैं यह है तो यह आप इस तरह से द्रेक्टली के निकाल सकते है base तो आंसर आप लोग का आवी कहा है बहुत बढ़ है 30 के जी आ रहा है वेरी गूट अगला सवाल अगला सवाल आफटर ओल टीटमेंट्स और प्यूरिफिकेशन और अगला सब्सक्राइब करते हैं उसको क्या बोलते हैं लोग पोस्ट किलोरी नेशन बोलता है क्या बोलता है पोस्ट किलोरी नेशन तो आंसर इस डी बी स्वाल कीजिए बढ़िया कर ला है थोड़ा बहुत अगर मैस बढ़िया है तो ऐसे बना डाला है लोगे लेकिन थोड़ा समझना पड़ता है क्वेशन को इसका अंसर क्या होगा भी या डिस इंफेक्शन इस दी ओनली रिकॉर्ट टीट्मेंट वैंदा सोर्स ओव वाटर इस ठीक है तो इनकी तो बात ही नहीं करेंगे कन्फिजन आपका होगा लेक में या डीप ट्यूब बेल में बेटा डिस इंफेक्शन किस निये करना पड़ता है वेक्टिरिया को मानने के लिए बहुत डीप ट्यूब बेल होगा अंडर ग्राउंड वाटर होगा तो उसमें होता है ओर्गैनिक कंपॉञ्ट की वजlink की वघसे अगर डीप ट्यूब वैल है तो वहां पर कोई औरगैनिक कंपॉञ्ट गया ही नहीं तो वहां पर एक्टिरिया होगा क्या नहीं होगा तो ड्यूप teaching के लिए केवल आपको एरेशन करना पड़ेगा केवल एरेशन करना पड़ेगा आपको किलोरीनेशन करने की जुरतनी है जो लेक का वाटर होता है वो जनरली किलियर वाटर होता है लेक वाटर जनरली क्या होता है किलियर नाम भी लिया था तो इसमें हमें क्या करना पड़ता है किलोरीनेशन आपको करना पड़ेगा लेक वाटर में क्या करना प आस-पास में सारे गटर का पानी वहीं पर जा रहा है ठीक है वो नहीं हाँ हाडनेस भी कम होगा टीडियस भी कम होगा सब कम होगा इसके अंदर ठीक है अगला सवाल अगला सवाल पढ़िए बताईए हाँ हां जी क्या अंसर होगा अज़का विनिर्ष सुकला जी जो ग्राउन वाटर वाँ पर एक तो डीप ट्यूब बेल समझे पानी बहुत तदा गहराई से आ रहा है दूसरा ग्राउन वाटर का सिफ्ट जो डिसिंफेक्शन करते हैं वह कौन सा डिसिंफेक्शन करते हैं जो हमारी क्या वाटर होता है जो आता है ओवर है टेंक से वह आता है पाइप लाइन्स के तुरूब तो फीचर कॉंटामिनेशन ना हो जाए इसलिए उसमें थोड़ी सी किलोरीन मिला दी जाती है अदर्वाइस किलोरीनेशन की वहाँ पर कोई जरूरत नहीं है क्योंकि अभी कुछ समय पहले क्या हुआ था कि हमारे यहाँ पर एक थोड़ा सा एक एरिया है वहाँ पाइपलाइन बिची हुई थी तो एद के समय पर वहाँ से उस उनके घरों में लाल पानी आने लगा अब आप समझ गया होंगे वह लाल पानी क्यों आ रहा होगा ठीक है लेकिन आप ये समझें वो पानी की पाइपलाइन में लाल पानी क्यों पोचा क्योंकि वो पाइपलाइन कहीं से टूटी-फूटी थी और आस-पास में उसमें कहीं से कहीं ना कहीं से सीवर का पानी उसमें क्या हो रहा था वो mixing औरे ती आप समझ रहो आप जी सेरय में पानी जा रहा था उनको माली मीनि चल ला था तो वह तो यह कलर की वरियसे वालम चल गया तो future में पानी में इस तरह का contamination हो सकता है किलोरीन मिलाकर जाए वह बहेजा जाता है कि तो यह दखेगा वन आप दी disadvantage associated with the use of ozone भया इससे तो टेस्ट अच्छा हो जाता है पानी का टेस्ट अच्छा हो जाता है oxygen बढ़ जाती है oxygen rich water होता है main problem मैंने बताया था it cannot be maintaining water ozone को आप residual form में पानी के अंदर नहीं रख सकते जिस वज़े से future contamination को यह नहीं रोक पाएगी future contamination को यह नहीं रोक पाएगी ठीक है यह main वज़े होती है future contamination को नहीं रोक पाएगी अब जबकि बुक में इसका answer दिया है cancer वाला जो की गलत है यह नहीं होता कि यह रीजन नहीं होता है हाँ यह मुरादा वादना अखवार में आया था बीटो भाया बक्राइट थी बीटो भाया बक्राइट थी अप मालूम चल गया क्यों होगा पानी लाल चलिए यह था हाटनेस का सवाल हो गया अगला सवाल दा एप्लिकेशन ऑफ किलोरीन ब्यॉंड इस्टेज और ब्रेक पॉइंट इस नोन एज रोहित राज जी वो ओजोन आपके इस्किन के कॉन्टेक्ट में नहीं आ दिये वो पानी तुमने पीना है वो पानी आपने पीना है ओजोन से साफ क्यों होगा थैंक्यू दिव्यांग जी थैंक्यू जाद़ से जाद़ लोगों तक शेयर कीजिए इन क्लासेस को ठीक है अब देखिए इसका नाम होना चाहिए था ब्रेक पॉइंट क्लोरी नीशन लेकिन कहरा है ब्रेक पॉइंट के बाद भी आप क्लोरी नीशन कर रहे हो इसका मनला बहुत हाइड्रोस आप दे रहे हो तो आपके पास एक ही ऑप्शन है अब देट इस सुपर की लोरी नीशन अब कर देखिए मालम चल जाएगा आपका ओजोन लियर की जो कमी हो जाती है उपर उससे कैंसर होता है इसकिन क्योंकि अल्टा वाले ट्रेज जो होती है वो अर्थ तक पहुंच जाती है ठीक है इसकिन कैंसर उसकी वज़े से वोता थ अगला सबाँ next question the disinfection efficiency of chlorine water treatment is not dependent on pH is increased by increasing pH remains constant at all pH is reduced by increasing pH तो ना तो इसका अंसर A है और ना ही इसका अंसर C है इसका अंसर B भी है और इसका अंसर D भी है क्यों क्यों क्योंकि जब pH हम लोग 1,2,3,4,5 जब 5 से बलाते हैं 5 के आगे बलाते हैं तो efficiency chlorine की बढ़ती है लेकिन अगर pH आपने 8 से जादा कर दी तो फिर efficiency क्या कर जाती है के reduce कर जाती है तो क्या कर जाती है reduce कर जाती है बट फिर भी आज से जादा होने के बाद देको अगर pH 5 से कम रही तो no disinfection तो no disinfection अगर pH 5 से कम रही तो disinfection हो गा ही नहीं लेकिन अगर pH आप से जादा हो गई कि disinfection तब भी होगा लेकिन थोड़ा सिलो होगा होगा लेकिन थोड़ा सिलो होगा इसने हम जो टिक लगाएंगे इस पर बी पर लगाएंगे क्यों क्योंकि हम लोग pH बलाएंगे तो efficiency जो है वो आपकी इंक्रीस करेगी इस्तार्टिंग में राइट तो 5 से आगे साथ तक उसके बाद में शुनो हो जाएगी लेकिन फिर भी दिस्ट इंफेक्शन हो गई नहीं ना पांस तक तो डिसिंफेक्शन हो गई नहीं तो सवाल जो है वो अपने आप में तरीके से गलत है और बतकिस्मती से यह जो सवाल है अगेन आपका डवलूबी पीएसटी का में में बेस्ट वेंग आया है तो इनके सारे वह डिस्पूटे नहीं है ठीक है डिस्पूटेडी है टीस्पीएस्टी का भी सवाल है समझ गई इसका अंसर तो बैसे तो BOD दौनों ठीक है लेकिन क्या होता है कि 5 PS तक किलोरीन वर्क ही नहीं करेगी वो as it is CL2 पड़ी लेगी को किलोरीन कब वर्क करती है जब यह HO CL में पदलती है OCL माइनस अब दलती है या किलोरा माइन में बदलती है ठीक है अगला साथ हलाक इनोंने आंसर जो ओडी दिया हुआ है अपने अकॉर्डिंग लिभी यह अगला सवाल से सब्सक्राइब करें है कि डिको मैंने अपना लौजिक समझा दिया अब हमेसा मैं सही हूँ या हमेसा आई समस्टर या कोई और से ये कोई जरूरी नहीं होता है नजितायोगम You तो उनका लॉजिक पढ़ लो मेरा समझ लॉजिक समझ में आया तो मेरे हिसाब से कर लो ठीक है इस वरिये से अगला सवाल यह सवाल बिल्कुल वैसी हो जाएगा जैसे भी पीछे किया था डिटर्माइन दि इक वाने टो बीचिंग पाउडर रिकार फर रूरल वाटर सप्लाइश खिम सो एज तो क्लूएट टूएट्टी थाउज़न लीटर ट्वेंटी थाउजन लीटर पानी है फूस किलोरीन डिवाण इस टू एमजी पर लीटर टू एमजी मतलब तो टू पन ग्राम और बिलीचिंग पार्डर माल लिया एक्स और फिफ्टी परसेंट क्या है आपकी पास किलोरीन है तो यहाँ आफ आएगा टू से दर डबल असी ग्राम है ना असी ग्राम इस दिया अंसर पिएच बढ़ाएंगे कैसे कुछ ना कुछ बेस बागारा होगा उसके अंदर उससे अगला सवाल अगला क्रेशन पिएच आञेच बिशी परमेंगेटे उससे का की बागानेत कीना की है अगला सवाल यह साय लास प्रेशन है game लास औरगार son कि विच आप दी फॉल्लइंग इस आप फिजिकल मैफ़ड ऑफ डी किलोरिनेशन डी किलोरिनेशन का फिजिकल मैफड बताना है आपने क्या हो गया भाईया कहां तुम लोगी गाड़ी चल रही है हाँ क्या अंसर होगा इसका तो देखे कह रहा है फिजिकल मैफड बया सल्फा डाय ऑक्साइट सूडियों बाई सल्फेट अगर यह होंगे भी तो कैमिकल होंगे इसमोग टेस्ट कुछ भी एरेशन एरेशन के तुरू क्या होता है पिस एरेशन का कामी होता है कि जो डिजॉल जैसे बूर करना एया बी मेंसे कैसे हुदाएगा फिजिकल मैटमू रही त्व पूछ रहेटा वह चैमिकल मैटम लोगे अगर सल्फ़डाय ऑटैक्साइट या सोडिया बाइ सलुपेड द्यूज्वी करोगे तो क्या कैमिकल मैटमे डोगा फिजिकल मैटमेड फिजिकल ट है यह यह बंगा यह धाना करा सब्सक्राइब होगा झाला यह तुम है धोकिशुक क फेली हृजव स्थिर भी आपको पानी को म्रदू बनाने का उपाए बताये फार मिंक आना कैसे करेंगे यानिके वाटर सॉफनिंग ये ये साव पता हम लोग कक्षा दस से पढ़ते आते हैं हाइज स्कूल 11 12 सब में होता है तो ये नाइन टैन तेलेवन तेल्ट में केमस्टी हम पढ़ते थे वाटर सॉफनिंग तो सबसे पहला है रिमूबल ऑफ टेंपररी हाडने बस सुनते जाओ यार सवाल वाल नहीं है इसके ऐसी होगा बस ठीक है ठीक है तो पहला बाई सिंपल बॉयलिंग कैल्शियम बाई कार्बनेट को जो हीट करते तो कैल्शियम कार्बनेट प्रस प्रेसिप्रेट हो जाता है जो की अलग हो जाएगा और वाटर और कार्बनेट मिलेगी जो की एयर में चली जाएगी दूसरा होता है वाई एडिशन आफ लाइं चुना को मिला देने से क्या हो गया जब्लाइट है तो कैल्शियम हाइड ऑक्साइड के साथ कमबाईन होकर यह मैगनेशियम हाइड ऑक् के दौनों क्या कर जाता है तली में बैठकर अलग हो जाता है ठीक है इसी तरह से चाहिए मैगनेशियम बाई कार्बनेट हो कैल्चियम बाई कार्मनेट हो यह क्या करते है कैल्चियम हाइड ऑक्साइड के साथ रेक्शन करके चूने के साथ कैल्शियम मैगनेशियम के बाई अच्छा बढ़िया अंकिल जी से वही वन मोल अफ एम जी सी ओटी रिकार्स बन मुल ओफ हाईडिटेड लाइंग वेराज बन मॉल अफ मैंगेशन बाइकार्मेट रिकार्स टू मोल्स अफ लाइंग ठीक हाला कि कोई पूछे का नहीं आप से करना चाहे कर सकता है दूसरा है आपका डिमूवल ऊफ टीटमेंट, परमानेंट हाडनेस पर्मानेंट हाडनेस किसकी वज़ए से होती सिया ? टीक है ठीक है फटाना इसमें गलत रीक्षिन देदिया साथ गलत रीक्षिन दीवे हैं चलो यहां से देखिए तो मेगनिशं और कैल्शियम के क्लूराइट सलफेट या नाइट अगर होंगे नाइटिट के वज़े से भी हलके फिलकी हो सकती है तो पहली लाइं के साथ रीक्षिन करते हैं तो मेगन क्लोराइट ता तो पहले क्या करेगा यह लाइम के साथ रिक्षन करेगा तो केल्शियum क्लोराइट b。 और यहां पर lime soda process sodium carbonate N2CO3 इससे क्या होगा इस calcium carbonate बनकर बैट जाएगा और नमक से कोई problem नहीं होती नमक से कोई problem नहीं होती ठीक है इसी तरीके से calcium sulfate sodium sulfate calcium nitrate sodium nitrate साथे के साथे water soluble है इनसा में कोई problem नहीं है और calcium cover तली में बैठके अलग जाएगा ठीक है अब अगर यही compound होते अगर देखो calcium के compound होते तो सीधे सीधे sodium carbonate से reaction करके दूर हो जाते calcium के compound और अगर यह magnesium के compound होते तो पहले calcium के compound में convert होते और फिर अगले step में यह भी दूर हो जाते तो soda lime method soda lime method ठीक है और जो carbon dioxide अगर होगी तो वो भी calcium hydroxide के साथ reaction करके calcium carbonate में convert हो जाएगी यह पूरा आपका इसका filter filter दे रखा है इसकी कोई जरूरत नहीं है दूसरा आप जानते हैं base exchange process cation exchange भी बोलते हैं geolite method भी बोलते हैं सबसे बड़ी है यही होता है geolite क्या होता है Na2O, Al2O3.SiO3.YH2O sodium alumino silicate होता है green sand भी इसको बोलते है green sand यानि के geolite sodium alumino silicate तो इसमें क्या करता है यह Na2Z होता है जिसे NaZ लिखा this is Na2Z यह क्या करता है इन compound के साथ में calcium और magnesium जगे हैं वो Z के साथ चले जाते हैं और calcium की जगे पर magnesium की जगे क्या जाता है sodium sodium की जगे calcium magnesium पहुंच गए calcium magnesium की जगे पर sodium आ गया और इनको basically हमें calcium और magnesium को दूर करना है basically हमें क्या करना है calcium और magnesium को दूर करना है because ultimately hardness इन ही की वज़े से water will have zero hardness अगर sufficient amount में मिलाएंगे तो zero hardness और यह जो CAZ2 जो बना है ठीक है इसको आप दुबारा से दुबारा से रीकवर कर सकते हो किप कुछ नहीं करना नमक के पानी के में डाल देना इसको नमक के पानी में डाल दो के तो जियो लाइट दुबारा से मिल जाएगा ठीक है दुबारा मिल जाएगा रीजनिट हो जाएगा फिर एक होता है demineralization process demineralization तो ठीक है तो इसको आप रहने तो dm water इसकी कोई ज़रोत नहीं है इसे भी हटाओ फिर होता है कुछ minor treatment minor treatment में क्या आता है आप activated carbon के साथ इसका treatment करा दो तो जो order taste वाले metal हो जाएंगे दूर हो जाएंगे treatment with copper sulfate copper sulfate के साथ क्यों करता है तो एलगाई control करने के लिए इसको हम लोग copper sulfate के साथ करता है copper sulfate ठीक है removal of iron magnets कैसे कर देते हैं हम लोग aeration के थूर कर देते हैं aeration के थूर फिर होता है fluoridation addition of fluorine अगर fluorine काम है तो fluorine क्या करनी पड़ेगी मिलारी नी पड़ेगी नेक्स तर डी fluoridation अगर फ्लॉरीन जादा है तो उसको क्या करना पड़ेगा हटाना पड़ेगा है तो तो दी fluoridation कैसे करते हैं तो देखेगा absorption by activated alumina ए अगर activated alumina यूज कर रहे हो fluorine को absorb करने के लिए तब इसे बोलता है प्रैशान्ती technology क्या वोलते हैं प्रेशान्ती इसके आलाबा नालपंडा टेक्निक भी होती है नालटiempo अपसे नाम से पूर सकता है प्रेशांthi या नालपंडा टेक्निक किसे वहे रिए दिये दिधा फ्लोरिडेशन के लिए 1,5 PPM से जाधा जो भी फिलोरिन होगी उसको हटाने के लिए पिर आयन एक्छेंस अप्षिन चल खो सब को हटाने के ठीक है तो भाई यह आपका कम्प्लीट हो गया वाटर टीटमेंट बढ़ाई ओ कॉंग्रेचलेशन्स वाटर टीटमेंट इस खत्तम फिनिश खलास कल से आपका स्टार्ट होगा सीवेश टीटमेंट अब आएगा मज़ा वी ओडिसी ओडिटी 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 ओसी ठीक है हाँ इंडियन टेक्नलोजी लग रहे हैं अरे पापको पता है इंडिया पहले वाई सार कितना आ गया ता दिल्ली का लोह इस्थम असो किस्थम जैक तो मिनार के पास में पता है हमारे देश की सबसे पूरी बात क्या है हम लोग कुतुम मिनार की बात करते हैं कुतुम मिनार सब लोग कुतुम मिनार देखने जांगे कुतुम मिनार में क्या है लेकिन कुतुम मिनार के कैमपस में जो लोह इस्थम है असली आजूबा यह है क्यों ये कुतुम मिनार के पहले असोक के टाइम का बना हुआ है और आज तक उसमें जंग नहीं लगी और ये भी सोचने वाली वात है कि कुत्व मिनार वहीं क्यों बनी जहां पर असोक का लोहिस्तम था कुछ तो लोचा यहां पर है आज तक इसमें जब कि दिल्ली के इतने पलुटिड उसमें है तब भी उसमें आज तक जंग परना स्टील प्रोड्यूस होता है उससे जान लो तो इंडिया में अगर उस समय इतनी प्योर आईरन बनाने की टेक्निक रही होगी तो हम लोग कहां होंगे वाई सब खुदी सोच ला को सोच लिए ठीक है लेकिन हम लोग क्या करता है लो इस तम को नहीं देखते इसकी क्या होता है अगराम अपने पास्ट पर प्रावड करते हैं अगर हम सोचते है उस बारे में Giving was प्रूंब सी बात है जैसे भिल्स ने बात किती थोग से और पहले रोंवन हैने कीबיס कि और पहले यह लुकल से की ब Gins morality ने क्या च्वेर वाली टीक्ताम रहरना उसने वहां टॉप किया सब्सक्राइब काया त tik І इसमें उसकी रेंक आई अठारा इससे उसका confidence और गजब रहा कि या जब मैं यह कर सकता हूं तो मैं जिंदकी में कुछ भी कर सकता हूं इसलिए फिर उसने आईएस की जॉड़ी और फिर उसने अने के बनाया इसी तरीके से अगर हम लोग जैसे अपने विवेक सर को भी कह सकत होती है चाहिए वो कोई भी लुटाफ और यह जो हमारी काम्यावियां होती है यह हमारी होसला देदी कि हम फ्यूचर में कुछ कर सकते हैं मैं खुद भी j cohort में होता हूं कभी time खराब चलना होता है तो मैं पुराने अपने achievement को सोचता है मैं तब कैसे था तब मैं क्या करता तब मैंने क्या किया तो वहां से एक होसला मिलता है और हम लोग उस खराब समय से निकल कर आगे बढ़ते हैं कुछ कर सकते हैं इसी लिए आप देखिए जामेरिका वगारा में यह सुपर हीरो वाली मुवीज वहां जाता क्यों बिलते हैं कैप्टेन अमेरिका है ना आईरन मै सुपरमेन महला वह कॉन्फिडेंस एक अला गया वह एक सुपीरियोटी वाली जिन्दिगी जीते हैं तो उनसे क्या होता है रहता है हम कुछ भी कर सकते उन मुवीज को देखकर बच्चा जैना वह स्टार्टिंग से साइंस के वारे में सोचता है साइंस एक्षिन की आड़ जीग वेद में स्पीड ओफ लाइट की एक्जेक्ट कैलकुलेशन दे रखे है आइटीज के प्रॉफिसर बता रहा है कोई और दूसरा बताएगा तो यहां होगा एंसी फर्जी बाते कर रहो यह और वह तो हमें थोला सा उस इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स से बापिस निकल प्यूरिफाई करने की टेक्निलोजी केवल और केवल इंडिया और चाइना के पास थी ठीक है इसी तरह से आपको मालू में सबसे पहले जो वाटर पावर ती वाटर पावर जो डैबलप थी वो केवल और केवल इंडिया और चाइना के पास थी वाटर पावर आप किताब आपको मिल जाएगा तो तोला सा होना चाहिए बट कोई बाती नहीं है क्या कर सकते हैं ठीक अभी थैंक यू आज के लिए इतना ही 11 बजे वाला सेशन अब नहीं होगा इसी में टाइम किज गया यहां तो बस हर मुवी में एक ही चीज़ होगी हीरो हीरो इन विलेन कहानी खतम उसके लावा कुछ नहीं चलेगा हाँ बिल्कुल और क्या नालंदा तक्सिला ना सब्सक्राइब चले थैंक यू अवरिवन गुड़नाइट तो कल मिलते हैं हम लोग सीवेस ट्रीटमेंट को लेकर आते हैं बागी जो पाई पर टिनांसर ना बाल्ब वगयार है यह सब एक किलास में एंड में करवा देंगे क्वेस्टन के थुरू ठीक है मैं टाइम ख्राब नहीं करेंगे ठीक है में ओका ना इतीक वाटर टीटमेंट हो गया सीवेस टीटमेंट हो गया तो साइकोलोजिकली प्रेशर आपका खताव हो जाता कि हावई 90 परसेंट तो हमारा यह कवर हो गया अब को ने पाइथागोर स्थियोरम पाई की वैल्ली यह सब इंडिया में और लेडी बहुत पहले डिस्कावर हो चुका था वो तो क्या कि यह भाहर से लोग आते थे यहां की किताबें ले जाते थे हम लोग लडाई जगडे में रहेगे वो लोगों ने क्या क्या किताबो को टांस्लेट करना सुरू कर दिया अब हमारा जो भी स्क्रिप्चर से वो किसमें संस्क्रित में अब हम लोग क्या करने हैं जो साइंस पढ़ रहा है वो साइंस नहीं पढ़ रहा है ना सारी पढ़ाई होगे अंग्रेजी में तो आप अपनी परानी चीज़ सीखोगे कहां जी को एक है